जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल में, आपके अपने परिवार में। बहुत अच्छे भाई, क्या बात है, सभी लाइव हैं। एक से एक ज़बरदस्त बच्चे हमारे पास, जिनके आंखों में एक प्यारा सा उम्मीद है। उम्मीद नहीं, यूं कहिए कि एक सपना है इंस्पेक्टर बनने का, एक सपना है कामयाब इंसान बनने का, एक सपना अपने माँ बाप को सपने को पूरा करने का, सशक्त बन के। और इनकी आंखों का जो चमक है वो मुझे दिख रहा है। बहुत अच्छे इनके कमेंट और जज्बे से, क्या बात है। तो शुरू करते हैं इसी फाउंडेशन बैच के साथ। यूट्यूब पर जो आप लोग के लिए कंप्लीट फाउंडेशन बैच हमने चलाया है, और इस फाउंडेशन बैच में आप लोग का कंप्लीट मैथ होगा, अरिथमेटिक और एडवांस दोनों ज़बरदस्त तरीके से, बिल्कुल ज़ीरो लेवल से, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छी बात है। तो आज है प्रतिशत, और प्रतिशत में वीडियो नंबर है पाँच, जिसमें बहुत ही प्यारी जो है कंसेप्ट हम पढ़ने वाले हैं। और प्यारी बोलेंगे, प्यारा नहीं बोलेंगे, प्यारी बोलेंगे कि प्राइस इनटू Consumption बराबर एक्सपेंडिचर। ये जो कंसेप्ट है ना, इस कंसेप्ट में मुख्यतः तीन त-, चार तरह के सवाल पूछे जाते हैं। और अगर हम पिछले दो सालों का डेटा उठाकर देखें तो सबसे ज़्यादा सवाल इस कंसेप्ट पे आया हुआ है, जिसमें आप अगर इंक्लूड कर दें इनकम Expenditure Consumption को भी, तो इसमें कोई हर्ज नहीं होगा कि वो भी जो टाइप है वो भी इसी के ऊपर आधारित है, ठीक। तो इसके बड़े ही शानदार ट्रिक हम जानेंगे कि कैसे हम सवालों को जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। कल कहाँ थे भाई? कल थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई थी, इस वजह से कल मैं लाइव नहीं था, उसके लिए क्षमा चाहेंगे। चलिए, इसके अलावा आप लोगों को एक और बात बता दें तो आज आप लोग के लिए बड़ी ही बेहतरीन, अ, वीडियो सुबह में अपलोड की है हमने, और बहुत ही ज़बरदस्त रिस्पॉन्स रहा है आप लोगों का, बहुत अच्छे व्यूज़ हैं इस वीडियो पे। इस वीडियो में जो मैंने कंसेप्ट बताया ना, देखो ये वीडियो ज्योमेट्री की मैंने आज अपलोड की है, और ज्योमेट्री में किस टाइप का, तो ज्योमेट्री में लाइंस एंड एंगल्स का हमने यहाँ पर वीडियो अपलोड हुआ है, जिसमें स्पेशल एक कंसेप्ट आता है, एरो कंसेप्ट, अगर आप पढ़ेंगे तो, और साथ में लिखा हुआ है गजब का ट्रिक, अब भौकाल सवाल भी सेकेंडों में होंगे, और इसमें एक सच्चाई है, ठीक है। जो वीडियो मैंने ये डाली है, ऐसी वीडियो आपको पूरे यूट्यूब में, पूरे किताबों में कहीं पर भी नहीं मिलेगी कि ज्योमेट्री का लाइंस एंड एंगल का क्वेश्चन क्या ऐसे भी बन सकता है क्या, ठीक है, क्या ऐसे भी सवालों को हम लगा सकते हैं। बड़े से बड़े सवालों को आप सेकंडों में लगा देंगे अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो, ठीक है। चैनल पे जाइए, RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल पे, और वीडियो में जाके देखेंगे तो आज ही के दिन ये वीडियो डली है, बड़े आसानी से आप इसको देख पाएंगे और इसका कंसेप्ट ज़रूर सीखेंगे। नो मैटर आपको जो है कितना लाइंस एंड एंगल समझ में आता है या कितना नहीं आता है, लेकिन बहुत ही आपको फ़ायदा मिलने वाला है इस वीडियो से, इस बात का ध्यान रखें। इसके अलावा जो बच्चे जो हैं मैथ स्पेशल बैच लेना चाहते हैं तो उन सभी के लिए खुशखबरी है।
दिवाली ऑफर जो है आप लोगों के लिए स्टार्ट हो गया है, आज उसके अनाउंसमेंट प्रॉपर तरीके से कर दी जाएगी। और दिवाली ऑफर में आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पर जितने भी बैचेस हैं उन सब में दो सौ रुपये की ऑफ है। आपको पता है चूंकि मेरी फीस ऑलरेडी काफ़ी कम है, लेकिन इसमें भी आप लोगों के लिए अगले दो दिनों के लिए जो सेल है उसमें हमने कम करवा दिया है। छः सौ निन्यानवे की जगह अब ये फोर नाइन नाइन में मिलेगा नेक्स्ट टू डेज, आज और कल में, ठीक है। तो जो बच्चे एनरोल करना चाहते हैं मैथ स्पेशल बैच में, जो कि अभी हाल फिलहाल स्टार्ट हुआ है पच्चीस अक्टूबर को, वो इसमें एनरोल कर सकते हैं। Shershaah math special batch complete math है, अरिथमेटिक और एडवांस का, तो आपको इससे काफ़ी बेनिफिट हो सकता है। पूरे PDF, पूरी CLASS NOTES, एवरीथिंग आपको सब कुछ मिलने वाला है। और साथ में ये बैच जो है ये एडवांस मैथ से स्टार्ट हुआ है। बहुत बच्चों की ये परेशानी होती है कि सर एडवांस मैथ से स्टार्ट हुआ है, हम तो बिगिनर हैं, हम कैसे करें। अरे भाई एक बात बताओ, ऐसा थोड़ी है कि percentage पढ़ने के बाद ज्योमेट्री ज़्यादा समझ में आएगा और percentage नहीं पढ़ोगे तो कम समझ में आएगा। ज्योमेट्री का अपना कायदा कानून चलता है, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री के अपने कानून हैं, यहाँ पर कहने का मतलब अपने लॉज हैं, अपने थ्योरीज हैं, अपने क्वेश्चंस हैं, उसका किसी के साथ कोई लिंक ही नहीं है, ठीक है। तो ये माइंडसेट कभी नहीं होना चाहिए कि हाँ percentage पढ़ेंगे उसके बाद ही ज्योमेट्री पढ़ेंगे, ऐसा कभी नहीं होता है और ऐसा मन में भी नहीं रखना है, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं आज के बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक के ऊपर। उसके ऊपर वीडियो के आप लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो आज का जो टॉपिक है वो Price इनटू Consumption बराबर Expenditure, ठीक है। सभी EXAMS के लिए भैया ये जो फाउंडेशन बैच यूट्यूब पर चल रहा है सभी EXAMS के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, सभी EXAMS के लिए बिल्कुल इक्वली इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। तो जो है वीडियो को शेयर करिए हर जगह पर। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि Price को Consumption के साथ गुना करेंगे तो क्या आएगा, Expenditure आएगा। चलिए बहुत अच्छी बात है, Price इनटू Consumption बराबर हो गया Expenditure। अब थोड़ी सी बातें इस थ्योरी में हम जानते हैं कि एक्चुअल में है क्या। देखो एक बात बताते हैं, बहुत बच्चों की डिमांड थी सर ग्रीन बोर्ड कर दीजिए, तो लीजिए ग्रीन बोर्ड भी जो है कर दिया जाता है, ठीक। अब देखते हैं, सबसे पहले एक बात को समझिए आप लोग। जैसे मान लीजिए कि हमारे यहाँ पर मोनू जी हैं, ठीक है। मोनू जी बिल्कुल एकदम सरकारी नौकरी के दीवाने, ठीक है, कब बनेंगे सरकारी बाबू इसी बात का इंतजार है। तो मोनू जी जो है वो मार्केट जाते हैं और मार्केट जाते हैं तो दस रुपये किलो की चीनी के हिसाब से वो तीन किलो लेके आते हैं। ये इनका क्या होता है, Price होता है, और यहाँ पर क्या होता है, Consumption होता है। तो इनको क्या मिलता है, इनका जो खर्चा आता है वो कितना आता है, तीस रुपये आता है। कल के दिन क्या होता है कि मोनू जी की जो अम्मा है वो कहती हैं बेटा देख तीस रुपये ही हैं अपने पास खर्च करने के लिए, जो कि अभी तेरी नौकरी है नहीं, तो हम लोग जो हैं चीनी पर तीस रुपये ही खर्च कर पाएंगे। तो आज भी वो मोनू कितने रुपए खर्च करते हैं, तीस रुपये। लेकिन चूंकि सरकार बदलने की वजह से महंगाई बढ़ चुकी है और महंगाई बढ़ चुकी है तो अब मोनू को वो दस रुपये किलो चीनी नहीं मिलता है, अब मोनू को वो चीनी पंद्रह रुपये किलो मिलता है और तीस ही रुपये उसके पास हैं बेचारे के पास खर्च करने के लिए। तो अब बताओ वो कितना किलो चीनी खरीदेगा, तो बोलोगे सर अब वो दो किलो चीनी खरीदेगा, ठीक है। पहले दस रुपए के हिसाब से वो तीन किलो चीनी खरीदता था, अब पंद्रह रुपए के हिसाब से वो दो किलो चीनी खरीदता है। पहले भी खर्चा तीस आता था, आज भी खर्चा तीस आता है। तो आपसे सवाल में यहाँ पर दो तीन बातें पूछी जा सकती हैं। एक बात हमेशा ध्यान रखना, प्राइस इंटू कंजप्शन बराबर एक्सपेंडिचर, इस बात को ध्यान रखना, सवाल इसी तरीके से बनेगा। अब पहली बात जो आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है वो क्या ध्यान रखनी है, वो आपको ये ध्यान रखनी है यहाँ पे my dear कि जरा प्राइस का एक बार रेशियो देखिए कि प्राइस का रेशियो क्या है। तो बोलेंगे सर प्राइस को पांच से काटिए तो प्राइस का रेशियो है हमारा दो अनुपात तीन, पैसे का जो अनुपात है वो दो अनुपात तीन है, और कंजप्शन का देखेंगे तो तीन अनुपात दो है। यानी आप ऐसा कह सकते हैं कि जब हमारा खर्चा बराबर होता है ना, जब हमारा खर्चा बराबर होता है तो प्राइस का उल्टा क्या आ जाता है, प्राइस का उल्टा कंजप्शन आ जाता है, या प्राइस का उल्टा क्या होता है हमारा क्वांटिटी हो जाता है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आप इस बात को समझिए, प्राइस का उल्टा क्वांटिटी हो जाएगा, इस बात को हमेशा आपको अपने मन में डाले रखना है। कल के दिन जैसे मानो प्राइस का रेशियो हमारा कितना है, प्राइस का रेशियो पाँच अनुपात छः है और मुझे क्वांटिटी लिखना हो इस हिसाब से कि मेरा जो खर्च है वो समान है, तो मैं क्या बोलूँगा, फिर मैं यहाँ पर यह बोलूँगा कि प्राइस पाँच से छः तो क्वांटिटी कितना हो जाएगा छः से पाँच, इस हिसाब से जो मेरा खर्चा आएगा वो कितना आएगा, तीस से तीस आएगा। ये तो तब हम लगाते हैं जब हमारा खर्चा समान हो, लेकिन अगर सोचो खर्चा समान नहीं होगा तो कैसे करोगे सवाल को, ठीक। तो उस तरह के सभी सवालों को देखेंगे तो सबसे पहला जो क्वेश्चन हम पढ़ेंगे वो प्राइस इंटू कंजप्शन बराबर एक्सपेंडिचर पर पढ़ेंगे। क्या क्या इसके नियम हो सकते हैं, कैसे कैसे सवाल आ सकते हैं, हर वो टाइप को देखेंगे। साथ में प्रीवियस ईयर के मेंस के प्री के सभी क्वेश्चंस को आज हम लगाने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि ब्रेड का जो दाम है वो 25% बढ़ा दिया गया है। बजट को मेंटेन करने के लिए कैटरीना जो है अपने कंजप्शन को 20% कम कर देती है, तो बताओ खर्चे में क्या प्रभाव पड़ेगा। हिंदी में भी सवाल को पढ़ लीजिए। रोटी की कीमत में 25% की वृद्धि हुई है बजट को बनाए रखने के लिए। क्यों भाई साहब कैटरीना जी को बजट क्यों बनाना है? क्योंकि भैया तू तू मैं मैं कर रखे हैं उन्होंने सलमान खान जी से, मूवी वूवी तो मिल नहीं रही है उनको, तो चलो अब थोड़ा बजट मेंटेन किया जाए। तो बजट मेंटेन करने के चक्कर में उन्होंने अपने खपत को ही सोचा कि हम 20% कम कर देते हैं, थोड़ी डाइटिंग भी हो जाएगी और थोड़ा खर्चा भी कम हो जाएगा। तो इससे रोटी में खर्च में वृद्धि कितने की होगी, हमसे ये पूछा गया है। हमें कुछ नहीं आता, अगर मानो तो हमें सिंपल एक ही कंसेप्ट आता है कि प्राइस को my dear, price को कंजप्शन के साथ देखो, प्राइस है ठीक और कंजप्शन है, जब आप इनको गुना करोगे तो आपको क्या मिलेगा, एक्सपेंडिचर मिलेगा। बस इस बात को ध्यान रखना। यहाँ पर आप जो है ओल्ड रेशियो लिखेंगे कि पुराना कितना था और फिर यहाँ पर लिखेंगे न्यू। एकदम सेम स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे, प्राइस, कंजप्शन और एक्सपेंडिचर, सेम रेशियो फॉलो करेंगे, पुराना और नया। अब बात करो प्राइस में कितने की बढ़त है, पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट का बट्टा कितना होता है बताओ, पच्चीस परसेंट का बट्टा होता है हमारा एक बटे चार। कितना होता है, एक बटे चार। यानी पैसे में आपने कितना बढ़ा दिया, चार रुपए पहले आपका खर्च था, अब आपने एक बढ़ा दिया, तो पहले पैसा चार खर्च करते थे, अब पैसा पांच खर्च करेंगे। समझ रहे हैं मेरी बात को? पैसे में जो खर्च आएगा वो पैसे में लिख देना है। पहले पैसा चार था तो अब पैसा कितना हो गया, पांच हो गया। उसके बाद बात करते हैं कैटरीना कैफ जी के कंजप्शन के, तो कंजप्शन में कितने की कमी की है, तो कंजप्शन यानी खपत, खपत में बीस की कमी की है। 20 परसेंट का बट्टा कितना होता है? तो 20 परसेंट का बट्टा होता है हमारा एक बटे पाँच। यानी बोलेंगे पहले लड़की पाँच खर्चा करती थी, अब जो है एक कम खपत करती है। तो कंजप्शन में अगर पहले पाँच किलो खपत होता था तो अब उसमें एक की कमी आ गई, यानी चार की आ गई। तो ये हमारा प्राइस का रेशियो हो गया, ये हमारा कंजप्शन का रेशियो हो गया। सवाल में हमसे पूछा है एक्सपेंडिचर में कितने का बढ़त होगा। तो आपको एक बात अच्छे से पता है, आपने सीधा कहा कि हाँ सर ने बताया था कि यहाँ ओ लिखेंगे, एन लिखेंगे, मतलब पुराना और नया, प्राइस और कंजप्शन और एक्सपेंडिचर। क्यों मैं आपको ये स्ट्रक्चर सिखा रहा हूँ मेरे भाई? percentage के बहुत ऐसे प्रश्न होंगे जो आपको इसी स्ट्रक्चर पर बन जाएंगे और आपको कलम उठाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। मुश्किल से मुश्किल, आसान से आसान सारे टाइप इसमें आएंगे। इनकम एक्सपेंडिचर मेथड भी इसी पर लगेगा, तो इसलिए इस टाइप को ध्यान रखो, बहुत फायदा होने वाला इससे। अभी जब सवाल लगाओगे तो और क्लैरिटी मिलेगी। तो आप बताओ यहाँ चार रुपए जो है मान लो कीमत थी और पांच किलो कोई चावल खाया, पैसा कितना था? चार रुपए, चावल खाया पांच, तो खर्चा कितना आ रहा था? पहले बीस आ रहा था। अब चावल की दाम पांच रुपए हो गई है, लेकिन खपत चार किलो हो गई है, तो अब खर्चा कितना आ रहा है? बीस रुपए। पहले भी खर्चा बीस था, आज भी खर्चा बीस है, तो क्या खर्चे में कुछ बढ़त है? तो नहीं है। तो इंक्रीज पूछा गया है, तो इंक्रीज कुछ होगा? बिल्कुल नहीं, जीरो परसेंट जो होगा वो हमारा क्या होगा? आंसर होगा। कितना होगा मेरे भाई? आंसर होगा, आंसर होगा, आंसर होगा, ठीक है, जीरो परसेंट, सीधी सी बात है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल सेम तरीके से। देखो भाषा बदल सकती है, ये Price Consumption Expenditure जरूरी नहीं कि हर बार नमक तेल पर ही लगे, इसका एप्लीकेशन किसी और तरीके से भी किया जा सकता है। जैसे ये सवाल आपके रेलवे में पूछा गया है, सवाल में आपसे बोला गया है कि टिकट का दाम अगर आप पचास परसेंट बढ़ा देते हैं तो आपके विजिटर जो होते हैं वो बीस परसेंट कम हो जाते हैं, तो बताओ आपके इनकम में क्या प्रभाव पड़ा। अब जैसे मानो यहाँ पे हमारे सुजीत महतो हैं, बढ़िया से तैयारी वैयारी कर रहे हैं सरकारी नौकरी की, लेकिन सोचे कि चलो एक जो है अपना थिएटर वेटर भी चला देते हैं। अभी आजकल जो है <clears throat> movie का काफ़ी डिमांड चल रहा है, पूरा लॉकडाउन में जो है पूरा सिनेमा हॉल जो है पूरा बंद था, तो अब क्या करेंगे भाई तरह चलाएगा मूवी, ठीक है, अब मूवी से जो पैसा आएगा उससे पढ़ाई करेंगे। तो बोले चलो ठीक है। तो जाहिर सी बात है अगर मानो एक मूवी की टिकट का दाम दस रुपया है और एक आदमी देखता है तो इनकी कमाई कितनी होगी? दस रुपए। लेकिन अगर वहीं पर पचास आदमी देखे तो इनकी कमाई कितनी हो जाएगी? पाँच सौ रुपए, ठीक है। लेकिन कल के दिन ये क्या करें, सवाल में आपका एग्जामिनर ये नहीं पूछता वो कमाए कितना, सवाल में आपका एग्जामिनर ये पूछता है कि अपने ये क्या करते हैं, टिकट के दाम को बढ़ा देते हैं, जिससे क्या होती है इनके मूवी देखने वाले लोगों की संख्या कम हो जाती है। तो पहले कुछ कमाते होंगे जब नहीं बढ़ाए थे तो, और अब भी कुछ कमाते होंगे जब बढ़ा दिए हैं तो, तो दोनों के केस में इनके इनकम में प्रभाव कितने का होगा, कितना परसेंट अधिक कमाएंगे या कितना परसेंट कम कमाएंगे, ये पूछा जा सकता है। तो दोनों केस में हमें क्या चाहिए होगा, तो हम बात करेंगे यहाँ पर ये ओ का मतलब पुराना केस और एन का मतलब नया केस।
बात करते हैं यहाँ पर पी मतलब प्राइस की। प्राइस इन्होंने कितना बढ़ाया है, तो प्राइस 50% से बढ़ाया है। देखो बट्टा याद कर लो तो बहुत फायदे में रहोगे, अगर बट्टा याद नहीं करोगे तो मुश्किलें बढ़ जाएंगी। 50% को कितना लिखते हैं, एक बटे दो, यानी पहले पैसा दो था और एक बढ़ रहा है, तो बोलोगे सर पहले पैसा दो से कितना हो गया, तो तीन हो गया। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं विजिटर की। यहाँ पर विजिटर आपका क्वांटिटी है, आपको सवाल में पकड़ना पड़ेगा कि आपका क्वांटिटी क्या है। तो आप बोलेंगे सर यहाँ पर क्वांटिटी की बात कर रहे हैं, तो क्वांटिटी यहाँ पर कौन है, मेरे विजिटर है। और क्वांटिटी में कितने की कमी आई है, बीस परसेंट की। बीस परसेंट का बट्टा होता है एक बटे पाँच, यानी अगर पहले पाँच लोग मूवी देखने आते थे तो अब उसमें कम आ रहा है, मतलब अब आ रहा है चार। समझ में आ गया? प्राइस का हमने अनुपात लिख दिया, क्वांटिटी का हमने अनुपात लिख दिया। अब उसके बाद जो है हमें देखना है कि हमारे खर्चे पर जो है वो क्या प्रभाव पड़ा है। तो आपका खर्चा कब निकलता है, जब आप प्राइस और क्वांटिटी को गुना करते हैं तभी तो आपका पैसा आता है। उदाहरण के तौर पे आप ऐसे समझिए कि पहले दो रुपये एक टिकट का दाम था और पांच लोग आते थे, तो पहले आप कमाते थे दस रुपये। अब एक टिकट का दाम तीन रुपये है और चार लोग आते हैं तो अब कमाते हैं बारह रुपये, यानी आपकी कमाई बढ़ी कि कम हुई? तो आप बोलेंगे सर मेरी कमाई बढ़ गई है। कितने में बढ़त है, दो की बढ़त है। कितने के ऊपर, दस के ऊपर, तो दो बटे दस इंटू सीधा का सीधा बोलेंगे आप सौ, यानी आपकी कमाई में बीस परसेंट की क्या आ जाएगी, बढ़त आ जाएगी, बीस परसेंट इंक्रीज। कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पर सक्सेसिव लगाने की, कोई ज़रूरत नहीं है किसी और मेथड को लगाने की, रेशियो मेथड लगाइए, सबसे फ़ायदे में रहेंगे। रेशियो मेथड पे ही हम आपको क्यों सिखा रहे हैं, क्योंकि कल के दिन अगर मान लीजिए आपका क्वेश्चन में बट्टा वाला भी वैल्यू आ जाता है तो भी आप रेशियो मेथड से सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए, सेम तरीके से अब इसकी भी भाषा बदल दी गई, लेकिन जो कंसेप्ट है वो सवाल का सेम रहेगा, कंसेप्ट नहीं बदलेगा बिल्कुल। ऋतिक कश्यप, नीतू कुमारी सिंह, सुजीत महतो, बहुत अच्छे भाई। कंसेप्ट यहाँ सवाल में नहीं बदलने वाला है। सवाल को पढ़िए। एक व्यक्ति के प्रति घंटे वेतन में 25% की वृद्धि होती है, हर घंटे उसका 25% बढ़ा दिया जाता है और काम के घंटे में कुल संख्या में 20% की कमी हो जाती है, उनकी सैलरी पर क्या असर पड़ेगा? मान लीजिए हमारे प्रीत सिंह हैं, ठीक है, प्रीत सिंह कल जो है भैया बन जाते हैं हमारे इनकम टैक्स इंस्पेक्टर, और दुआ है कि बहुत जल्दी वो बन जाए, ठीक है, बिल्कुल। तो अगर मान लीजिए हमारे Preet Singh income tax inspector बन जाते हैं तो इसके बाद कहानी क्या होती है, सरकार उनको बोलती है कि देखो प्रीत, दिख रहा है तुम्हारा कितना मन लगा के तुम काम कर रहे हो और तुम्हारे काम को देखते हुए हम बहुत खुश हुए, अब हम तुम्हारी सैलरी को 25% से बढ़ा देंगे, ठीक है। तो प्रीत बोले क्या बात है यार, अब तो मेरा प्रमोशन हो गया। लेकिन वहीं पर सरकार ने कहा कि तुम्हारे घंटे भी कम किए जाएंगे और घंटों में 20% की कमी कर दी जाएगी। यानी यहाँ पर अगर तुम पहले पाँच घंटे काम करने आते थे तो अब तुम चार घंटे काम करोगे, ठीक है। तो चलो प्रीत बोले कोई बात नहीं, ठीक है। तो महीने के अंत में उन्होंने देखा कि उनकी तनख्वाह पर कितना प्रभाव पड़ेगा, उनकी तनख्वाह कितने प्रतिशत से बढ़ सकती है या घट सकती है, ये बातें यहाँ पूछी गई हैं। तो कोई बात नहीं, आप खुद एक बात बताओ, मान लो कि मैं कहीं पर पढ़ाता हूँ और मुझे अपने घंटे के मान लो दस हज़ार रुपये घंटा मिलता है और मैं वहाँ पर दो घंटे पढ़ाता हूँ तो मेरी कमाई कितने की हो गई? तो मेरी कमाई हो गई बीस हज़ार रुपये की। लेकिन कल के दिन मेरी तनख्वाह बढ़ा दी जाती है और दस हज़ार के जगह पे पंद्रह हज़ार मुझे दिया जाएगा, लेकिन मुझे सिर्फ एक घंटे ही बोला जाएगा पढ़ाने को, तो मैं कितना कमाऊंगा? मैं कमाऊंगा पंद्रह हज़ार रुपये। यानी ये जो मेरा इनकम आया ये कैसे आया? तो जो भी मेरा पर आवर का रेट है उसको मैंने गुना किया किसके साथ? टाइम के साथ, तो मेरा टोटल अर्निंग आया है। पर आवर के रेट को मैंने टाइम के साथ गुना किया है तो क्या आया है? टोटल अर्निंग आया है। अब आप इस बात को समझेंगे, यहाँ पर जो पर आवर है ना, ये हमेशा आपको रिकॉग्नाइज करना है कि ये पर आवर क्या है। तो पर आवर एक रेट है और रेट का मतलब ये पर आवर आपका एक तरीके से प्राइस हो गया, और यहाँ जितने घंटे आप काम कर रहे हैं ये कुल घंटा एक तरीके से क्वांटिटी हो गया। इसीलिए प्राइस को क्वांटिटी के साथ गुना करने पे क्या आएगा? एक्सपेंडिचर आएगा कि आपको कितना पैसा मिल रहा है, आपकी इनकम कितनी जनरेट हो रही है। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो ये भी जो है सेम कंसेप्ट पर है, भले इसकी भाषा अलग हो सकती है, बट जो हमारा कंसेप्ट इस्तेमाल हुआ है हूबहू सेम कंसेप्ट इस्तेमाल हुआ है। तो सवाल में यहाँ पर बात करते हैं पर आवर सैलरी यानी प्राइस की। पर आवर सैलरी कितना? पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट का बट्टा कितना होता है जनाब? एक बटे चार। यानी आप पहले चार रुपये कमाते थे, अब आप उसमें एक रुपये ज़्यादा कमाते हो, आप पाँच रुपये कमाते हो। फिर उसके बाद बोला गया है total number of working hour, यानी आपने अपने समय में कितने की कमी की, तो समय में बीस परसेंट की कमी की है। बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे पाँच। बट्टा ध्यान रखो, बीस परसेंट एक बटे पाँच। पहले पाँच घंटे काम करते थे, अब एक घंटे कम करते हो, यानी अब कितना करते हो? चार घंटे। ये आपका क्या हो गया? क्वांटिटी कह सकते हो या कंजप्शन कह सकते हो, ठीक। अब इस तरीके से जो आपका खर्चा आता था वो कितना आता था, तो पाँच इंटू चार बीस रुपए, और अब भी कितना आता है तो बीस रुपए। यानी ना आपका सैलरी बढ़ा है ना आपका घटा है, सरकार आपके हाथ में लॉलीपॉप थमा गई। समझ में आ रहा है बात? कहने को तो उसने आपकी तनख्वाह बढ़ाई थी, लेकिन उसने आपके घंटे कम कर दिए। कोई बड़े इंस्टीट्यूट में आप पढ़ा रहे हैं, बहुत नामी टीचर हैं, ठीक है, बहुत नामी टीचर हैं आप, और वहाँ पर क्या होता है, इंस्टीट्यूट का मालिक आपको बुलाता, बोलता बेटा तेरा घंटा बढ़ा देंगे, जो है तुम्हारा पर आवर का रेट बढ़ा देते हैं, आप और खुश हो जाते हैं, बढ़िया है भैया। लेकिन बाद में पता चलता है आपके घंटे भी कम कर दिए गए। तो कहने को पहले भी बीस रुपये कमाते थे, आज भी बीस रुपये, तो कोई चेंज आएगा? नो चेंज आएगा, ठीक है। बस सुकून इतना रहा कि थोड़े घंटे कम हो गए तो मेहनत कम हो गई, लेकिन सैलरी तो नहीं ना बढ़ी। बेकार का प्रमोशन का हमको जो है लालच दिए, प्रमोशन तो हुआ नहीं ना, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन था। चलो मज़ा आ रहा है भाई, एक बार बताओ कमेंट बॉक्स में ज़रा बताओ कि हाँ एकदम बेसिक से क्लियर हो रहा है, ये बताइए। मैं आप लोगों के लिए इतना बेसिक जाने को तैयार हूं कि बस यूं समझ लीजिए हम कसम खा के आए हैं कि आप लोगों का मैथ हमको स्ट्रॉन्ग करना है, ठीक है। इस वजह से मैंने यूट्यूब पर फाउंडेशन बैच शुरू किया है, इस वजह से मैंने जो है पूरा सोचा है कि नहीं एकदम बेसिक से आपको उठा के लेके चलेंगे, ताकि आप लोगों का कोई भी दिक्कत होगा तो उसको सॉल्व कर सकते हैं। मैथ्स का जो डर है बचपन से, वो डर को हम ख़त्म करना चाहते हैं, ठीक है। कोई भी स्टूडेंट हो, किसी भी कैटेगरी का स्टूडेंट हो, चाहे मैथ में कितना भी बड़ा हीरो क्यों ना हो, उसको भी बहुत कंसेप्ट यहाँ से मिलेंगे, या कोई ज़ीरो भी क्यों ना हो उसको भी बहुत कंसेप्ट मिलने वाले हैं, ठीक है, आप लोग डेली वीडियो को शेयर किया करो, लाइक रखा करो, ठीक है। हाँ बिल्कुल, चलो बहुत अच्छी बात है भाई, लाइक और शेयर चलता रहना चाहिए और कंसेप्ट और कंटेंट में मेरी तरफ से कोई कमी नहीं होगी। साथ में आप लोग वीडियो में सजेस्ट भी किया करो कुछ नई चीज़ें आप चाहते हो तो, ठीक है। मज़ा आ रहा है भाई, बहुत अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट देखिए, एक तरीके से बोला गया है सेम कि एक श्रमिक जो है वो 60 घंटे काम करता है, प्रति सप्ताह वह चौबीस सौ रुपये के वेतन के रूप में कमाता है। यदि उसकी प्रति घंटे की मजदूरी को 40% बढ़ा दी जाती है और काम की अवधि को सोलह सही दो बटे तीन परसेंट कम कर दिया जाता है, तो बोला गया है आय में कितना परसेंट का परिवर्तन होगा। आपको ऐसा बड़ा बड़ा सवाल दिया जाएगा। ये सवाल है आपके, ठीक है, ये सवाल है आपके सीजीएल के मेंस का क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक, सीजीएल मेंस 2017 में पूछा गया था ये सवाल। अब इस सवाल को अगर आप देखेंगे तो सवाल में लॉलीपॉप दिया गया है और कुछ नहीं है कि इतना घंटा काम करता है, इतना ये करता है। अब सवाल में देखो वो काम कितना करता है, तो 60 घंटा, वो भी कितने में, तो वो भी एक हफ्ते में, 60 घंटा एक हफ्ते में काम करता है। पैसा कमाता कितना है, तो चौबीस सौ रुपये कमाता है। बोला गया है कि उसके प्रति घंटे में 40% का इजाफा हो गया है, उसके रेट को हमने बढ़ा दिया है 40% से, लेकिन उसके घंटों को हमने सोलह सही दो बटे तीन कम कर दिया है। बताओ इनकम में क्या प्रभाव पड़ेगा। अब एक बात बताओ, ये सवाल में इतना सारा डेटा दिया, हमें जरूरत है? एक बात हमेशा ध्यान रखना my dear कि percentage में या जब भी आपका कोई क्वेश्चन हो जहां पर आपका ऑप्शन percentage में हो या आपके ऑप्शन रेशियो में हो, बट्टे में हो, वहां पर हमें कभी भी डेटा की जरूरत नहीं पड़ती है। आप 60 आवर पर वीक को काट दीजिए, आप चौबीस सौ रुपये को काट दीजिए, आपको इनकी आवश्यकता है ही नहीं, आपको इनकी बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, इनकी कदर ही आपको नहीं करनी है। जो आवश्यकता हमें प्रतिशत और प्रतिशत की आवश्यकता है और बाकी किसी चीज़ों की आवश्यकता नहीं है। सवाल में हमसे क्या बोला गया है, प्रति घंटा बढ़ा दिया है चालीस परसेंट, चालीस परसेंट का बट्टा कितना होता है, तो दो बटे पाँच, यानी आपने जो है पैसे को पाँच से कितना कर दिया है, सात। देखो चालीस परसेंट का बट्टा दो बटे पाँच होता है, पहले पाँच कमा रहे थे तो दो कमा रहे हैं और ज़्यादा, यानी सात। अब बात करते हैं यहाँ पर क्वांटिटी की, तो घंटे में कितने परसेंट की कमी हुई है, सोलह सही दो बटे तीन। सोलह सही दो बटे तीन का मतलब एक बटे छः होता है, यानी पहले छः घंटा काम करते थे तो अब उसमें एक कम काम करेंगे, यानी पाँच घंटा काम करेंगे। तो इससे जो मेरा एक्सपेंडिचर यानी इनकम जो मुझे मिल रहा था वो क्या था, पाँच से आप पाँच को काट दीजिए, आपका इनकम छः से सात हो गया। पहले आप छः रुपये कमा रहे थे, अब आप सात रुपये कमा रहे हैं। कितना ज़्यादा कमा रहे हैं? आप बोलेंगे सर एक ज़्यादा कमा रहे हैं। कितने के ऊपर? छः के ऊपर। एक बटे छः को जब आप सौ के साथ गुना करेंगे तो आपको पता है एक बटे छः का प्रतिशत कितना होता है, सोलह सही दो बटे तीन। ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा राइट आंसर है, डी फॉर दिल मांगे मोर, ठीक। तो ये जो सवाल देखा आपने, ये नॉर्मल केस पर आपने क्वेश्चन देखा, जहाँ सिंपल आपको बोल दिया जाता है क्या कि प्राइस में तुम्हें हम इतना बढ़ा देते हैं, कंजप्शन में हम इतना बढ़ा देते हैं, तो तुम्हारा इनकम कितना से बढ़ेगा। अब आपको थोड़ा सा हम रिवर्स केस की तरफ लेके चलते हैं। रिवर्स केस में क्या होगा, इसमें थोड़ा मजा आएगा आपको, क्योंकि इसमें सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हमने डाल दिए हैं जो आपके पेपर में पूछे गए हैं। अब ये रिवर्स केस में क्या होगा my dear, आप समझो। रिवर्स केस में आपने क्या पढ़ा था, आपने पढ़ा कि प्राइस इंटू कंजप्शन बराबर एक्सपेंडिचर। हर वक्त आपने जितने सवाल देखे प्राइस दिया गया था और कंजप्शन दिया गया था, एक्सपेंडिचर यानी इनकम में प्रभाव निकालना था। अब आपका एग्जामिनर आपसे उल्टा निकलवाएगा। वो क्या करेगा, आप समझना मेरी बात को, वो क्या करेगा, प्राइस दे देगा, कंजप्शन नहीं देगा और एक्सपेंडिचर आपको इसकी वैल्यू दे देगा, इसकी वैल्यू दे देगा और कंजप्शन पूछेगा आपसे, या फिर एक्सपेंडिचर और प्राइस दे देगा, कंजप्शन पूछेगा, या एक्सपेंडिचर और कंजप्शन देके प्राइस पूछेगा। ऐसे किसी दो का मान दे के तीसरे का मान पूछ सकता है, ठीक है। तो इस तरह के भी सवालों पर आपको प्रैक्टिस होना है और इसमें कम से कम मैं आपको तीन मेथड बताऊंगा जिससे आप सवालों को हल कर पाओगे, ठीक है। जैसे सवाल को देखिए, प्राइस कितना था चीनी का, तीन रुपए प्रति किलो, और आपने उसको कर दिया आप चार रुपए प्रति किलो, लेकिन आपके खर्च में कोई प्रभाव नहीं पड़ा, आपका एक्सपेंडिचर सेम रहा, तो बताओ कंजप्शन में क्या प्रभाव पड़ा होगा। कंजप्शन में एकदम बेसिक क्वेश्चन से शुरुआत कर रहे हैं, फिर उसके बाद आपको सारे सीपीओ के क्वेश्चन हो गए, सीजीएल मेंस के क्वेश्चन हो गए, सारे क्वेश्चन यहाँ लगवाएंगे, सीजीएल मेंस के भी क्वेश्चन हैं सारे के सारे। आपको मेंस का भी क्वेश्चन एकदम हलवा लगना शुरू हो जाएगा जब मेरे कंसेप्टों से आप रूबरू होंगे। तो जब मेरे बताए गए तरीकों और मेरे बताए गए ढांचे पर अगर आप चलना शुरू कर देंगे, सवाल बनाना शुरू कर देंगे, तो चाहे वो सवाल एमटीएस का हो या चाहे वो सवाल सीजीएल मेंस का हो, आप चुटकी बजाते बनाएंगे और खुद में महसूस करेंगे कि यार पांचवा दिन है percentage पढ़ने का और ये मास्टर तो इतना खतरनाक है कि सीजीएल मेंस का भी क्वेश्चन चुटकी बजाते बनवा देता है, ठीक है। आप अपने आप में देखेंगे ये प्रभाव। तो सवाल में बोला गया है कि प्राइस को आपने कितना बढ़ा दिया, तो प्राइस को आपने तीन से चार बढ़ा दिया है। बोला गया है भैया हमको खर्चा में कोई बदलाव नहीं चाहिए, तुम पैसा को बढ़ाओ, तुम कुछ भी करो, हमको मेरा खर्च उतना ही चाहिए जितना हम पहले करते थे, ठीक है। तो कंजप्शन में कितने की कमी करनी होगी, मतलब प्राइस दे दिया, एक्सपेंडिचर दे दिया, लेकिन कंजप्शन नहीं दिया। तो मेथड हमारे बदलेंगे नहीं। अगर आप मेथड नंबर वन की बात करोगे तो मेथड नंबर वन आपको कैसे लिखना है वो देखो। एकदम अगर बेसिक से जाना चाहते हो, हमेशा बोलते हो कि प्राइस इंटू कंजप्शन बराबर एक्सपेंडिचर, यहाँ ओल्ड लिखते हैं और यहाँ न्यू लिखते हैं, ठीक है। सवाल में हमसे क्या बोला गया है my dear, सवाल में हमसे ये बोला गया है कि प्राइस जो है वो कितना हो गया, प्राइस हमारा तीन रुपए से चार रुपए हो गया, और हम खर्चा को बिल्कुल नहीं बताना चाहते हैं कि खर्चा मेरा कितना होगा, तो कंजप्शन में प्रभाव बताओ। अब percentage में हमने आपको एक नियम सिखाया था लेंथ और ब्रेथ वाले में, आज हम उसी तरीके का आपको एक नियम सिखा रहे हैं। देखो एक बात को हमेशा ध्यान रखना, एग्जामिनर आपके जज्बातों के साथ कहाँ पर खेलता है। जब भी आपको पता हो ना my dear, जब भी आपको पता हो, जैसे मानो लंबाई वाले यहाँ पर चले जाओ, चौड़ाई वाले में चले जाओ और एरिया वाले में चले जाओ, करवाया हुआ था, ठीक है, करवाया हुआ था ना। आपको एक बात अच्छे से पता होना चाहिए, मान लो लंबाई का अनुपात कितना है, लंबाई का अनुपात पाँच अनुपात छः है और क्षेत्रफल का अनुपात कितना है, तो सात अनुपात मान लो चार है। आपसे पूछेगा एरिया का जो है ब्रेथ का, चौड़ाई का कितना होगा, लंबाई का रेशियो दे दिया पाँच छः, ठीक है, चौड़ाई का नहीं दिया है मान लो और एरिया का दे दिया है, आपसे पूछेगा चौड़ाई। आपको हमने ट्रिक सिखाया था और कैसे सिखाया था मेरी बात को ध्यान रखना, आपको हमने यही कहा था कि भूल जाओ यहाँ पर कि कभी एक्स मान के करोगे कि फाइव इंटू एक्स बराबर सेवन तो एक्स का मान आएगा, सिक्स इंटू वाई बराबर, ऐसे नहीं करना। आपको सिंपल ट्रिक ध्यान रखना है कि मुझे इस सात के ऊपर डेटा लिखना है तो सात को मैं किसके साथ गुना करूंगा, छः के साथ, तो आ जाएगा बयालीस, और मुझे चार को पाँच के साथ गुना करना है, आ जाएगा बीस। अब आप यहाँ खुद देखोगे पहले चौड़ाई बीस थी, अब चौड़ाई पहले चौड़ाई बयालीस थी, अब चौड़ाई बीस है, तो यहाँ पर देख लेंगे कि कमी कितने की आई है। उसी तरीके से अगर आपका एग्जामिनर तीन डेटा दे दे my dear, वो आपको बोले कि लंबाई का जो अनुपात था वो एक अनुपात दो था, चौड़ाई का जो अनुपात है वो तीन अनुपात मान लीजिए चार है, और आपसे जो है ऊंचाई का अनुपात नहीं देता है और आपको बोलता है यहाँ पर कि जो वॉल्यूम का अनुपात है पाँच अनुपात सात है, तो बताओ चौड़ाई का अनुपात कितना था। percentage इंक्रीज या percentage डिक्रीज बाद में निकालेंगे, पहले अनुपात पूछेगा तो अनुपात देखिए। आप बोलेंगे सर इसी के तो ऊपर डेटा लिखना है, यहाँ का पाँच पकड़िए और पाँच को चार और दो के साथ गुना करिए तो पाँच इंटू चार बीस और बीस इंटू दो कितना हो जाएगा, चालीस लिख देंगे यहाँ पे। यहाँ का सात पकड़िए, सात इंटू तीन इक्कीस, इक्कीस इंटू एक कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। ये हमारा चौड़ाई का ऊंचाई का अनुपात आ जाएगा, ठीक है। ये किसका आ जाएगा अनुपात, हमारा ऊंचाई का अनुपात आ जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण होती हैं ये बातें। जब भी हमें पता होता है कि इन तीन लोगों को गुना करने पे ये संख्या आ रहा है और किसी दो का मान दिया जाता है, तीसरे का नहीं दिया जाता, तो हम तीसरे का मान इसी तरीके से निकालते हैं। जैसे आपके पेपर में मान लो कल के दिन बोला जाए कि ये हमारा ए है, ये हमारा बी है, ये हमारा सी है और ये हमारा डी है और यहाँ पर हमारा एक्स है, ठीक। ए का जो मान है वो दिया जा रहा है। आप इस कंसेप्ट को अगर समझ गए ना, रेशियो का ये कंसेप्ट है, अगर आप ये कंसेप्ट समझ गए तो आप हर जगह इसको इम्प्लाई कर पाएंगे, ठीक। तो आपको मान लीजिए कि ए का अनुपात दिया जाएगा एक अनुपात दो, बी का अनुपात दिया जाएगा मान लीजिए यहाँ पे तीन अनुपात दो दे दिया गया, इसका अनुपात जो है वो हो गया तीन अनुपात एक और यहाँ पर हो गया फाइनल अनुपात पाँच अनुपात चार। और बोला जाएगा जो ये x है ना, x A B C D को आपस में गुना करने से आया है, ये ए बी सी डी का प्रोडक्ट है। कैसा है ये? ए बी सी डी का प्रोडक्ट है। तो आप मुझे बताओ ये डी का अनुपात क्या होगा। बहुत जरूरी होता है इस कंसेप्ट को। तो देखो आप बोलोगे सर डी जो है एक्स के ऊपर ही तो है, तो इसका पाँच पकड़ो और इधर के तीनों संख्याओं को पकड़ो, तो पाँच इंटू एक पाँच, पाँच इंटू दो दस, दस इंटू दो कितना हो गया बीस, तो यहाँ पर लिखेंगे बीस। अब यहाँ इसके ऊपर लिखना है तो इस चार को पकड़ेंगे, चार इंटू तीन बारह, बारह इंटू तीन छत्तीस, छत्तीस इंटू एक कितना हो जाएगा छत्तीस। तो आप बोलेंगे सर बीस और छत्तीस का अनुपात है। समझ गए मेरी बात को आप? सेम तरीके से अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको लगाना है। आपको पता है कि प्राइस और कंजप्शन को ही गुना करने पे क्या आता है, एक्सपेंडिचर आता है। एक्सपेंडिचर का रेशियो वन रेशियो वन दे रखा है। अगर एक्सपेंडिचर का रेशियो वन रेशियो वन दे रखा है तो आप ऑन द स्पॉट बोलेंगे कि इसका वन उठाओ और इसका चार उठाओ, वन इंटू चार कितना हो गया चार, और इसका वन उठाओ और इसका तीन उठाओ कितना हो गया चार अनुपात तीन। तो सवाल में बोला गया है कि कंजप्शन में कितने परसेंट का इफेक्ट पड़ेगा। आप बताओ, पहले खपत आपका चार था, अब खपत आपका तीन है, कितने की कमी, एक की, कितने के ऊपर, तो चार के ऊपर। एक बटे चार कितना होता है, तो एक बटे चार पच्चीस परसेंट, और यहाँ कमी हो रही है तो डिक्रीज होगा। ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट आंसर होगा। मैंने आपको क्यों ये कंसेप्ट सिखाया, क्योंकि अब आपका सवाल देखो कैसा हो सकता है। मान लो कल के दिन आपका क्वेश्चन में ये पूछ लिया जाए, ठीक है, मान लो कल के दिन आपका सिंपल सा क्वेश्चन बना बनाया मैं दे रहा हूँ, प्राइस का जो रेशियो है वो है फाइव रेशियो सेवन और क्वांटिटी का रेशियो आपको दिया नहीं जाएगा, और एक्सपेंडिचर का रेशियो साफ लफ्जों में आपको मैं लिख देता हूँ कि एक्सपेंडिचर का रेशियो चौदह अनुपात तेरह है। तो मुझे बताओ यहाँ पर क्वांटिटी में कितने परसेंट का इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, कितना होगा बता दो। अब वहाँ पर तो आसान था कि चार रुपये से तीन रुपये हो रहा है या तीन रुपये से चार रुपये हो रहा है, लेकिन मेरे भाई अगर ऐसा डेटा आ गया तो कैसे करोगे, ऐसा डेटा आ गया तो कैसे करोगे, खुद सोचो यहाँ पे। चलो इस रेशियो को पलटी भी कर देते हैं, सात अनुपात पाँच कर देते हैं, लो थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो कैसे करोगे, तो बोलोगे सर यहाँ का चौदह उठाएंगे और यहाँ का यहाँ का चौदह उठाइए और यहाँ का पाँच उठाइए, तो ये हो जाएगा चौदह इंटू पाँच, और यहाँ पर यहाँ का तेरह और यहाँ का सात, तो तेरह इंटू कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। सात चौदह को दो बार में काटेगा तो ये दस रेशियो कितना हो जाएगा, तेरह। अब आप देखो ये क्वांटिटी कितना हो रहा है, तो ये क्वांटिटी दस से तेरह हो रहा है। कितने की बढ़त है, तीन की, कितने के ऊपर, दस के ऊपर। अगर तीन की बढ़त दस के ऊपर तो इसका आंसर कितना होगा, थर्टी परसेंट जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कि यहाँ पर हम क्वांटिटी को कितना बढ़ाएंगे, तो हम बढ़ाएंगे कितना, तीन, कितने के ऊपर, दस के ऊपर। सौ में कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, थर्टी परसेंट आएगा। तो बड़ा से बड़ा सवाल भी आप बना पाएंगे, इस बात को ध्यान रखिए। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा। अब ये तो सवाल हो गया मेथड नंबर वन। अब आगे देखो एक और सवाल है, फिर मैं आपको इसका दूसरा तरीका भी बताऊंगा, दूसरा तरीका भी हल करने का। ये सवाल आया हुआ है आपको सीपीओ में, जिससे आपको दिल्ली पुलिस में चयनित होने का मौका मिलता है, सीआईएसएफ और आईबी आईटीबीपी। जिन बच्चों को सीपीओ के बारे में नहीं पता तो सीपीओ के बारे में थोड़ी सी जानकारी हम आपको दे देते हैं। ये बहुत अच्छा पेपर होता है, ठीक है, एसएससी का कराया गया बहुत एक शानदार पेपर होता है, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा मैथ्स की आवश्यकता नहीं होती और बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता है। अगर आप सीपीओ की बात करेंगे तो मैं आपको सीपीओ के बारे में चूंकि आया है तो आपका दो मिनट का हम वक्त लेंगे, कुछ अच्छी बात आपको बता देंगे, बस इतना याद रखिए। अगर आप बात करेंगे एसएससी सीपीओ की, तो देखिए एसएससी सीपीओ एग्जाम के बारे में थोड़ी बातें छोटे डिटेल में जानते हैं। एसएससी सीपीओ के लिए जो एलिजिबिलिटी होती है, फॉर्म भरने की जो क्राइटेरिया होती है, वो हमारी क्या होती है, तो आप जो हैं वो ग्रेजुएट होने चाहिए, सबसे पहली बात है। अगर आप ग्रेजुएट नहीं हैं तो आप ये फॉर्म नहीं भर पाएंगे। एसएससी सीपीओ में किस किस पोस्ट को दिया जाता है या किस पोस्ट में आप चयनित होते हैं, तो आप जो है इसमें दिल्ली पुलिस में, दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर की नौकरी होती है। जैसे आप यूपीएसआई है उसी तरीके से दिल्ली पुलिस एसआई हो गया। आपको आईटीबीपी में जाने का मौका मिलता है, सेवा करने का मौका मिलता है, इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। इसी तरीके से आपको एसएसबी हो गया, सशस्त्र सीमा बल, और आपका एक आधा पोस्ट और भी होते हैं, ठीक है। सीआईएसएफ हो गया जैसे, ठीक है, सिक्योरिटी फोर्स, बिल्कुल सीआईएसएफ। ये आपके चार पांच फोर्सेस होते हैं जहां पर आपको मौका दिया जाता है देश का सेवा करने का। यहां पर जो होती है एलिजिबिलिटी क्या होती है ग्रेजुएशन की। फॉर्म का जो दाम होता है वही सौ रुपये रहता है, कोई और ज़्यादा इसमें कुछ डिमांड होती नहीं है। बात करते हैं पेपर कितने लेवल में होता है, तो देखो यहाँ पर पेपर की, पेपर आपका दो पेपर होता है। सबसे खासियत इसकी यही खूबसूरती है कि इसमें ज़्यादा पेपर के झमेले नहीं होते। पेपर वन जो होता है वो एकदम आपके प्रीलिम्स की तरह होता है, जिस तरीके से आप सीजीएल देते हैं, सीएचएसएल देते हैं, एमटीएस देते हैं, सेम उसी तरीके से, लेकिन बस यहाँ नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होते हैं वो डबल हो जाते हैं। अगर आप बात करेंगे सीपीओ के प्री का, तो सीपीओ के प्री के एग्जाम में देखो आपके कुल मिलाकर चार पेपर होते हैं। वही होगा इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग और हिंदी, सॉरी हिंदी कह रहे हैं जीके जीएस। लेकिन आपके जनरली जो प्री होते हैं एसएससी का, सीजीएल का, सीएचएसएल का, एमटीएस का, उसमें कितने कितने सवाल रहते हैं, 25 25, लेकिन इसमें सवाल रहता है 50, क्वेश्चन रहते हैं 50 50 50 और 50, और हर क्वेश्चन यहाँ पर एक नंबर का होता है, ठीक है। हर क्वेश्चन यहाँ पर कितने नंबर का होता है, एक नंबर का होता है, और समय आपको दिया जाता है कितना, दो घंटा। दो घंटे में 200 नंबर का पेपर होगा। कट ऑफ इसकी पहले बड़ी कम जाती थी, 200 में सिर्फ 90 नंबर, संतानवे नंबर, 100 नंबर जाता था, बट अब थोड़ा कट ऑफ इसका हाई जाने लगा है, 125 126 के करीब में हाल फिलहाल का कट ऑफ रहा है, ठीक है। अब ये तो हो गया आपको सीपीओ का प्री का। अब जो स्टूडेंट यहाँ पर प्री क्वालिफाई कर लेता है उसके बाद उसका क्या होता है, तो उसके बाद भैया वो जाते हैं फिजिकल में। देखो ये इतनी मज़ेदार जॉब है कि आप अगर थोड़े से ऐसे स्टूडेंट हैं जो फिजिकली फिट हैं और फिजिकली फिट होने के साथ साथ आप थोड़े से पढ़ाई लिखाई में अच्छे हैं, तो आप दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर पद पे तैनात हो सकते हैं। तो आप बात करेंगे फिजिकल का, तो फिजिकल में देखो यहाँ पर कुछ नहीं करना, एक लॉन्ग जंप है, ठीक है, और लॉन्ग जंप के अलावा जो है आपको शॉर्ट पुट है, जो एक वो गोला होता है ना, वो गोला फेंकना होता है, ये अगर आप चयनित होते हैं। और सबसे बड़ा रेस होता है यहाँ पर, ठीक है। लॉन्ग जंप हो गया, एक हाई जंप भी होता है यहाँ पर, लॉन्ग जंप और हाई जंप दोनों होते हैं यहाँ पर।
और उसके बाद जो है यहाँ पर आपको क्या होता है, ठीक, यहाँ पर आपको shot put, long jump, high jump और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट रेस होता है। लड़कों के लिए जो रेस बता दे वो 1600 मीटर का होता है और लड़कियों के लिए इसका जो रेस होता है शायद 800 मीटर का होता है। यहाँ पर आपको टाइम लिमिट होती है कि साढ़े पाँच मिनट के अंदर शायद ये ख़त्म करना होता है, ठीक है। यहीं पर सबसे ज़्यादा बच्चा छट जाता है, क्योंकि देखो जो बच्चा पढ़ाई कर रहा है, मान लो जो एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहा है, सीएचएसएल की तैयारी कर रहा है, तो वहाँ पर उसका क्या है, वो बेटा इतना पढ़ने में तेज हो जाएगा ना, इतना पढ़ने में तेज हो जाएगा कि वो ज़िंदगी पे तो भागा है नहीं। उसको बोल दो कि 100 मीटर भागो तो हाँ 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 करने लगता है एकदम। तो वो क्या होता है, इसमें नंबर तो लेकर आता है 190, 195, समझ रहे हो मेरी बात को। और दूसरा एक ऐसा हमारा गोलू मोलू होता है प्यारा सा, उसके नंबर आते हैं 145 और मान लो 150, ठीक। और क्या होता है कि फिजिकल में जाते जाते जो 190 वाला है ना, वहीं पे जाके हाय हाय बोलता है और धड़ाम धड़ाम खत्म। यहीं पे रेस में वो बाहर हो जाएगा। रेस में बाहर होने के बाद उसकी हार यहीं पर हो गई। अब रेस में बाहर होने के बाद क्या हुआ कि जब अब उसके बाद लेता है सीपीओ मेंस, ठीक है, प्री हो गया, प्री का पेपर आ गया 200 नंबर, उसके बाद फिजिकल हो गया। फिजिकल में मैं आपको बताऊं तो ऐसा हाल होता है कि सेंटर पर अगर 1000 लोग जा रहे हैं ना, तो मुश्किल से 40 या 50 लोग ही सेलेक्ट होते हैं प्रत्येक सेंटर से। 950 लोगों की छटनी हो जाती है। कोई अगर भाग लेता है तो लॉन्ग जंप में रह जाता है, कोई लॉन्ग जंप में अगर भाग लेगा, कूद लेगा तो हाई जंप में रह जाएगा। ऐसी ऐसी कहानी होती है। इसलिए जितने ही पढ़ाकू लोग होते हैं सारे के सारे वहीं पर छट जाएंगे पहले लेवल में। यहाँ पर वो स्टूडेंट होता है जो गांव देहात से है, थोड़ा बहुत बढ़िया बढ़िया भागा है या जिसने बढ़िया बहुत जो ट्रेनिंग व्रेनिंग ले रखी है, ठीक है। फिर उसके बाद आता है आपका मेंस। मेंस में सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश का पेपर होता है और एकदम यूं बोले तो हलवा पेपर होता है। हलवा जानते हो ना, ठीक है, कि एक बच्चे को भी बिठा दो तो यहाँ पर 200 नंबर का मेंस का पेपर होता है दो घंटे का, और 200 नंबर के पेपर में वो जो है कितना नंबर, तो 190 नंबर आप आराम से आंख बंद करके इसे समझ लो लेके आ सकते हो। ऐसा स्कोर रहा इस बार, ठीक। तो बात करें यहाँ पर, अब देखो आपने कितने नंबर का दिया, 200 नंबर का आपने प्री दिया, ठीक है। मेंस कितने नंबर का दिया, 200 नंबर का। मेंस में मैथ की आवश्यकता है ही नहीं, कोई डिस्क्रिप्टिव है ही नहीं, बस आपका 400 नंबर में कट ऑफ आएगा और 400 नंबर में जितना जितना स्कोर है सबसे हाईएस्ट दिल्ली पुलिस का कट ऑफ होता है, फिर बाकी सारे पोस्ट के कट ऑफ होते हैं। और इसमें अब देखो इस तरीके से कट ऑफ आता है, तो इस तरीके से आपका सिलेक्शन होता है। अब इसमें जो मैं आपको फ़ायदे की बात बताऊँ वो मैं आपको ये बताता हूँ। हमारे गुरुकुल में, गर्ल्स गुरुकुल में एक लड़की थी निशा शर्मा करके, और एक और थी नीलम डबास करके। ये निशा और नीलम की अगर मैं स्टोरी बताऊं ना तो बाकी लोगों से इसलिए भिन्न है क्योंकि अभी ये दोनों के दोनों दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर हैं। ये दो लड़कियां ऐसी हैं जो गर्व से भारत देश की सेवा कर रही हैं और दोनों के दोनों दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर पद पे तैनात है, ठीक है। इसमें से एक लड़की जो है उसका ऐसा है कि उसका सीजीएल का प्री तक नहीं निकला था। आप यूं बात करेंगे सीजीएल प्री तक उसका नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी वो दिल्ली पुलिस में एसआई कैसे बने, तो दिल्ली पुलिस में वो एसआई कैसे बनी उसकी स्टोरी सुनिए।
ठीक है, बात करते हैं यहाँ पर इन दोनों का, तो इन दोनों का प्री का जो स्कोर रहा है वो 150 से 160 के बीच रहा है, शायद मैं ज़्यादा ही बता रहा हूँ, इससे कम भी रहा होगा। ठीक है, लेकिन जब 150 से 160 इनका स्कोर था तब इनका मुझे लगता है ऑल ओवर इंडिया में जो रैंक था प्री के करीब में वो 40,000 से 50,000 के बीच में रैंक था। ठीक है, 40,000 से 50,000 के बीच में इनका रैंक था। और जब फाइनल सिलेक्शन हुआ तो फाइनल सिलेक्शन में इनका रैंक कितना था, तो एक का रैंक शायद 37 था और एक का रैंक 54 था, मुझे जहां तक ध्यान है। तो ये 40,000 से 50,000 से रैंक पे 37 पे ये लोग कैसे आए, तो कारण है प्री में बहुत अच्छा स्कोर नहीं था, इस वजह से इनका रैंक इतना खराब था। लेकिन उसके बाद हुआ क्या, उसके बाद हुआ फिजिकल। प्री के बाद कौन सा पेपर हुआ, तो प्री के बाद हुआ इनका पेपर फिजिकल का। और फिजिकल के पेपर में क्या हुआ, ये दोनों लड़कियां इतनी शानदार लाजवाब भागने में, भैया ऐसे समझ लो हवा को चीर के भाग रही हैं। ठीक है, पतली दुबली और इतना हौसला इनके अंदर, इतना जज्बात इनके अंदर कि भागे तो इतना खतरनाक तेज भागे हैं कि ये भाई साहब जो रेस है उसको क्वालिफाई कर लिया, लॉन्ग जंप हाई जंप, इन तीनों के क्वालिफाई करने के बाद तब आया मेंस का बारी। क्योंकि यहाँ पर पता है कौन सा बच्चा छटता है, यहाँ पर वो बच्चा छटता है ना जो सबसे ज़्यादा पढ़ने में है। जैसे मेरे बहुत ऐसे स्टूडेंट थे जिनके 190 195 थे और वो जाकर यहाँ पर फिजिकल में छट गए। दो दो महीने लोग घुटना तोड़ तोड़ के प्रैक्टिस करेंगे, रोड पर भागेंगे, ये करेंगे, लेकिन भैया तुम दो महीने में जो है साढ़े पाँच मीटर में भाग पाओगे सोलह सौ मीटर? कहना आसान होता है लेकिन नहीं भाग सकते हो, यहाँ छट जाते हैं वो। फिर उसके बाद मेन्स का पेपर होता है। अब जब ये मेन्स का पेपर होता है तो इसमें दोनों के स्कोर ज़बरदस्त, इंग्लिश में थोड़ा सीरियस हो गए ये दोनों, एक के 190 एक के 192, ऐसे करके ज़बरदस्त नंबर लेकर आए, सिलेक्शन हुआ। और उसके बाद दोनों का दोनों जब फाइनल रिजल्ट आया तो ऑल इंडिया रैंक 37 और 54 दिल्ली पुलिस में चयनित। ठीक है, क्योंकि बाद में अगर आपको पता चल गया आपका फिजिकल है ना, तो आप यहाँ पर भी लपेट सकते हो। इसीलिए मैंने कहा कि चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। इसके साथ बॉयज़ गुरुकुल का भी एक स्टूडेंट था अमित धनकर करके। अमित धनकर जो है वो दिल्ली पुलिस में तो नहीं है, एसएसबी में करके है। ठीक है, उसकी भी ऐसी स्टोरी थी, सीजीएल से बहुत ज़्यादा पक चुका था, बहुत टाइम टेकिंग लग रहा था, तो उसने जो है यहाँ पर आराम से पेपर दिया, बढ़िया स्कोर आता है, क्योंकि जो स्टूडेंट सीजीएल की तैयारी करता है तो उसका सीपीओ प्री बड़े आसान से निकल जाता है। बस होता है हौसला है फिजिकल निकालने का, फिजिकल निकालो, फिजिकल निकालने के बाद जो है मेंस की थोड़ी बहुत तैयारी करो, नौकरी निकल जाएगी, आपके हाथों में होगी। और हाथों में अगर नौकरी है तो उसके बाद तो फिर कुछ कहना ही नहीं है। तो इतना आसान होता है यहाँ पे दिल्ली पुलिस के सीपीओ में जो है पेपर लेके आना। पूरा प्री का पेपर सेम होता है जो आपका सीजीएल का पेपर होता है, और इतने स्टेप्स में जो है आप अपने घर में एक प्यारी सी कोई भी एक पोस्ट आप लेकर सरकारी नौकरी में बैठ सकते हैं। ठीक है, तो आप में से बहुत ऐसे स्टूडेंट को आज मैंने वो बात बताई और आपके पास एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है, तो आप जब भी सीपीओ का फॉर्म निकले तो आप उसको ज़रूर भरें। ठीक है, फॉर्म भरने के साथ जो एक्स्ट्रा गाइडलाइंस होंगी आप मुझसे ले सकते हैं, उसके बारे में आपको सजेस्ट कर सकता हूँ, गाइड कर सकता हूँ। बहुत अच्छी जो जॉब है दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर समझते हैं आप, किसी भी स्टेट का सब इंस्पेक्टर होना कितनी बड़ी बात है, और यहाँ तो आप सेंटर में सब इंस्पेक्टर बनने जा रहे हैं तो आपका तो एक हौसला एक अनदर लेवल पर होगा।
ठीक है, चलिए, तो इसी तरीके से बीच-बीच में कभी-कभी वीडियो में अगर मुझे कुछ बातें ध्यान रही तो मैं आपके साथ वो शेयर करता रहूँगा। ये जानकारी इतनी लेके कहाँ जानी है, ठीक है, कहीं तो लेके नहीं जानी ना, तो बस ठीक है। चलो, फॉर्म इसके बहुत तेज़ी में निकलते हैं और बहुत जल्दी इसके एग्जाम्स भी होते हैं। अभी बात करोगे तो शायद मुझे लगता है सीपीओ 2020 का भी पेपर हो रखा है। तो जैसे भी रहेगा टेलीग्राम पर मैं अपडेट देते रहता हूँ, कोई भी वैकेंसी आती है, मेरा अपना टेलीग्राम जो है maths by aditya ranjan करके, उस पर मैं पूरा जो है आपको अपडेट देते रहता हूँ। बिल्कुल, चैनल का नाम है maths by aditya ranjan. यहाँ पर कोई भी अपडेट आता है, फॉर्म से रिगार्डिंग कोई भी अपडेट होती है, कोई वैकेंसी की अपडेट होती है, तुरंत आपको मिलता है। तो ज्वाइन कर लेंगे तो उसमें आपको अपडेट मिल जाएगा। तो उसी में ये पूछा गया सवाल है जो भी पेपर में हुआ है, और सवाल में पूछा गया है कि प्राइस को हमने पंद्रह परसेंट बढ़ा दिया है, अब बताओ एक मोटरिस्ट अपने कंजप्शन को कितना कम करे कि जो उसका खर्चा है वो बढ़े नहीं। ठीक है, बिल्कुल, इसीलिए तो मैं कहता हूं आपको कि मैं आपको नए पैटर्न पर प्रैक्टिस करवा रहा हूं, तो इससे आपकी नौकरी लगने की संभावना भी ज़्यादा हो सकती है। नए पैटर्न पर प्रैक्टिस रखा करो, ठीक। तो प्राइस को बढ़ा दिए हो पंद्रह परसेंट से, आप खुद बताओ कंजप्शन को कितना कम करोगे। अब मैंने कहा ना कि हमारे पास मेथड वन क्या हो गया, मेथड वन हो गया हमारा रेशियो मेथड, और मेथड टू क्या हो गया जनाब, तो मेथड टू मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मेथड वन तो आपको पता है कि प्राइस को पंद्रह परसेंट बढ़ाया तो पंद्रह परसेंट का जो मान होता है वो होता है तीन बटे बीस। तो आप बोलेंगे कि सर प्राइस पहले कितना था, तो बीस था, अब प्राइस को हमने कर दिया तेईस, कंजप्शन क्या हो जाएगा, जस्ट इसका उल्टा, तेईस से कितना हो जाएगा, तेईस से बीस हो जाएगा। कितने की कमी, तो तीन की कमी, कितने के ऊपर, तेईस के ऊपर, तो तीन बटे तेईस इंटू सौ करोगे, एक तो ये मेथड हो गया। लेकिन अब ऐसे मेथड मत लगाओ, अब पेपर में ऐसे मेथड से काम नहीं होता है, इसको ऐसे काटो। और आपको जो मैं मेथड दे रहा हूँ वो मैं क्या दे रहा हूँ वो सीखो, एकदम गोल्डन मेथड है। आपको क्या करना है, यहाँ पर यूँ समझ लीजिए कि आपको सौ मानना है, ठीक है, और यहाँ पर या तो प्राइस होगा नहीं तो कंजप्शन होगा, और यहाँ पर आपका होगा एक्सपेंडिचर। ये आपका गोल्डन मेथड है जो आपको सवालों को सेकंडों में बनाने में मदद करेगा। आपने यहाँ क्या रखा, यहाँ पर आपने सौ रखा है, यहाँ पर या तो प्राइस नहीं तो कंजप्शन, और यहाँ पर आप रखेंगे एक्सपेंडिचर। समझ में आ रहा है मेरी बात? अब देखिए यहाँ पर यार प्राइस देगा तो प्राइस लिखो, कंजप्शन देगा तो कंजप्शन लिखो, और यहाँ एक्सपेंडिचर लिखना। सवाल में आपसे बोला गया है कि प्राइस को आपने पंद्रह परसेंट बढ़ाया है, यानी सौ में पंद्रह की बढ़त कर दी है तो वो कितना हो गया है, एक सौ पंद्रह। और बोला गया है कि बेटा तुमको कंजप्शन में कितना कम करना पड़ेगा कि खर्चा तुम्हारा उतना ही रहेगा। मतलब पहले खर्चा होता था मान लो सौ, आज भी खर्चा होता है तुम्हारा सौ, तो कितने की कमी करोगे, तो बोलोगे सर पंद्रह की कमी करनी है। कितने के ऊपर, एक सौ पंद्रह के ऊपर, तो सीधा आंसर पंद्रह बटे एक सौ पंद्रह इंटू सौ कर दो, यही तुम्हारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यही आंसर हो जाएगा। पाँच से काटो तीन बार में, पाँच से काटोगे तो तुम्हारा तेईस बार में कटेगा। बट्टे में तेईस कहाँ पे है, तो बट्टे में तेईस एक ही ऑप्शन में है। ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर जो सी है वो क्या है, करेक्ट आंसर है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप समझते चलिए।
अब जैसे ये सवाल देखिए, सेम तरीके से आपका पूछा गया, प्राइस को आपने डिक्रीज कर दिया है 20 परसेंट से। एक हाउसवाइफ जो है वो अपने खर्चे को बढ़ाना चाहती है कितना, 36 परसेंट से, लेकिन उसको अपने इंक्रीमेंट कंजप्शन में कितना करना होगा। सिंपल सा बात है, कोई दूसरा मेथड लगाओगे, रेशियो लगाओगे बहुत लंबा पड़ेगा, सक्सेसिव लगाओगे बहुत लंबा पड़ेगा। मैं जो आपको गोल्डन मेथड दे रहा हूँ आप वो लगाइए। आप बोलेंगे कि सर पहले मान लीजिए यहाँ पर कितना, सौ रुपये, यहाँ पर प्राइस में क्या हुई है सर, कमी हुई है कितने की, बीस की, तो सौ से यहाँ पर लिखेंगे, सॉरी सौ से यहाँ लिखेंगे कितना, अस्सी रुपए लिखेंगे। और फिर उसके बाद बोला गया है आपको यहाँ पे कि हाउसवाइफ इंक्रीज करती है कितना, खपत को कितने जनाब, 36 से, तो यहाँ पर आप इसको बढ़ा देंगे, 100 में 36 कर देंगे 136। अब आपसे पूछा गया है कि 80 से 136 जो है वो कितना है, बताओ कितना प्रतिशत है। तो बोलेंगे 80 से 136 यानी कितने की बढ़त है, छप्पन की बढ़त है। कितने के ऊपर, तो 80 के ऊपर, तो छप्पन बटे अस्सी इंटू कितना कर दो, 100 कर दो, बात खत्म। जीरो से जीरो, आठ से सात बार में सत्तर परसेंट जो होगा वो हमारा क्या होगा, आंसर होगा। Option number C is the correct answer. समझ गए बात को? रेशियो से बना सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, बहुत टाइम टेकिंग हो जाता है। आपके माइंड में इतना रहेगा कि सर ने कहा यहाँ सौ लेने को और यहाँ पर उन्होंने कहा है कि या तो प्राइस लिखो और नहीं तो कंजप्शन लिखो, और यहाँ पर क्या लिखो, एक्सपेंडिचर लिखो। बढ़ाकर बोलेगा तो बढ़ाकर लिखेंगे, कम करके बोलेगा तो कम को लिखेंगे, बढ़ाकर बोलेगा तो बढ़ाकर लिखेंगे, कम करने को बोलेगा तो कम करने को लिखेंगे। अगर प्राइस देगा तो कंजप्शन की कमी पूछेगा या बढ़त पूछेगा, और अगर कंजप्शन देगा तो प्राइस का पूछेगा। कितना यहाँ ज़्यादा है, छप्पन ज़्यादा है, कितने के ऊपर, अस्सी के ऊपर, सीधा percentage बता देंगे। बताओ मज़ा आया? ठीक, तो अगला सवाल ज़रा आपके लिए है, आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दो। उम्मीद है कि जितने बच्चे अभी लाइव देख रहे हैं सारे के सारे आंसर दे पाएंगे। ठीक है, कंजप्शन में आपने कितना बढ़ाया है तो कंजप्शन को 20 परसेंट और खर्चे को कितना बढ़ाया है तो डेढ़ सौ बढ़ाया है। तो बताओ प्राइस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। आंख बंद करके सीधा यहाँ लिख सकते हो सौ, बंद करके आंख लिखो बिल्कुल। <laughs> कंजप्शन को बढ़ा दिया बीस तो सौ से एक सौ बीस हो गया, और आपने खर्चे को बढ़ा दिया पचास तो सौ से कितना हो गया डेढ़ सौ। कितने की बढ़त हो गई तो बोलेंगे सर तीस की बढ़त, कितने के ऊपर, एक सौ बीस के ऊपर। तीस बटे एक सौ बीस बट्टे में कितना है तो बट्टे में आपका एक बटे चार है, और बट्टे का एक बटे चार प्रतिशत में कितना होता है पच्चीस परसेंट। बढ़ा है कि घटा है तो बोलोगे बढ़ा है सर, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। समझ में आ गया? लेकिन ये पता होना चाहिए कि ये कब लगाएंगे, कब, जब प्राइस या कंजप्शन में से कोई एक दे और एक्सपेंडिचर दे तभी लगाएंगे। क्लियर है? रिवर्स केस और ज़्यादा आसान हमने आपके लिए बना दिया है। ठीक है, अब देखिए सीजीएल मेंस का क्वेश्चन है, आपकी पहली क्लास है आज, समझ लीजिए Price Consumption Expenditure के ऊपर, और आपका लेवल इतना खतरनाक हो चुका है कि आप समझ लीजिए कि अब सीजीएल मेंस के भी क्वेश्चन आप बना पाएंगे। ठीक है, बिल्कुल मेंस के क्वेश्चन percentage के अब आप देखिए आपको पचास मिनट के अंदर हमने सिखा दिया।
सवाल में देखिए, जब एक वस्तु की कीमत को 25 परसेंट कम कर दी गई है तो इसकी बिक्री एक्स परसेंट बढ़ जाती है। ज़ाहिर सी बात है, किसी भी वस्तु की कीमत को कम करोगे तो उसकी बिक्री बढ़ जाएगी। बोला गया है आय में 20 परसेंट की वृद्धि हुई है, आपकी इनकम भी बढ़ गई है 20 परसेंट से, तो एक्स का मान पूछा गया है। आप यहाँ पर क्या रखेंगे, फिर से बोलेंगे सर 100 रखते हैं, यहाँ पर 100, 100 के बाद पैसे में कितने की बढ़त है 25 परसेंट, तो 100 से ये बढ़कर कितना हो गया, तो बोलेंगे सर 125 हो गया है। ठीक, उसके बाद आपको बोला गया है कि आपका सेल एक्स परसेंट से बढ़ गया, सेल को मारो गोली, और फिर उसके बाद देखो इनकम में कितना परसेंट बढ़त है, तो बोलोगे सर इनकम भी हमारा 20 परसेंट से बढ़ गया, इनकम 20 परसेंट से बढ़ गया तो कितना हो गया, 100 से यहाँ पर 120 हो गया। अच्छा, प्राइस को कम किया गया है 25 परसेंट से, तो प्राइस को 100 से कितना कर दिया गया है, 75 कर दिया गया है। प्राइस को हमारे 100 से 75 कर दिया गया है और यहाँ पर हमारे इनकम को 100 से 120 कर दिया गया है। बोला है कि आपके सेल में कितने की बढ़त है, तो आप बताओ 75 सेल था, अब 120 सेल है, कितने की बढ़त है, तो 45 की बढ़त है। कितने के ऊपर, तो 45 की बढ़त आपको 75 के ऊपर, तो 45 बटे पचहत्तर इंटू क्या करेंगे, 100 करेंगे। 5 से काटिए तो 20 बार में कटेगा, 5 से काटेंगे तो 15 बार में, 5 से काटिए 3 बार में, सॉरी 15 से काटेंगे तो 15 से सीधा 3 बार में कटेगा, 20 इंटू तीन कितना आ जाएगा, 60 परसेंट आएगा। मेंस का क्वेश्चन है लेकिन आपके लिए हलवा है। अब अगर मैं आपको सवाल ये सेकंडों में और बोलता कि कैलकुलेशन रखो, तो आप इसको एक और काम कर सकते थे, आप इसको जो है 15 से यहीं पर काटो, 15 से 5 बार में, और 15 से यहीं पर काटो 8 बार में। 5 का समान 8 हो रहा है, 3 की बढ़त है, कितने के ऊपर, 5 के ऊपर। एक बटे पाँच बीस परसेंट होता है, तीन बटे पाँच कितना होगा, 60 परसेंट होगा, टिक मारो। ठीक है, अपने चीज़ों को जितना शॉर्ट में लेके चलोगे उतना अच्छा है, कैलकुलेशन लंबा रखने से क्या फ़ायदा। अगला सेम सवाल फिर मेंस का है, 2019 में पूछा गया है। देखिए सवाल में बोला गया है यदि पेट्रोल की कीमत 19 परसेंट बढ़ जाए और सुनीता पेट्रोल पर केवल 12 परसेंट ही अतिरिक्त खर्च करना चाहती है, तो उससे पेट्रोल की खरीदी गई मात्रा में कितने परसेंट कम करने होंगे। सवाल में क्या क्या दिया है पकड़ो, तो बोलोगे सर पेट्रोल की कीमत दी गई है, उसके अलावा क्या दिया गया है, पेट्रोल पर अतिरिक्त खर्च दिया गया है। अब आप देखो आपको कीमत दे दी गई, आपको खर्चा दे दिया गया और बोला गया है कि बताओ कितना कंज्यूम कर रहे थे, उसमें क्या प्रभाव पड़ेगा। यानी हम यहाँ फिर से पैसे को कितना सौ मान लिया और सौ के बाद कितना बढ़त हो गया प्राइस एक सौ उन्नीस, तो यहाँ पर आप कर देंगे सर 19 परसेंट की बढ़त है तो 119 हो चुका है। उसको अलग से खर्चा करना पड़ रहा है कितना, 12 परसेंट, यानी 100 से अब कितना खर्चा कर रही है बेचारी, तो 112। तो यहाँ पर कमी हो रहा है कि नहीं हो रहा है बताओ, कितने की कमी हो रहा है, 7 की कमी कितने के ऊपर, 119 के ऊपर, और 100 से गुना करेंगे तो 700 बटे एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस का 5 गुना जो है वो कितना आएगा, अप्रोक्सीमेट पूछा गया है, नियरेस्ट एक इंटीजर पूछा गया है। 119 को 6 के साथ गुना करोगे तो महंगा पड़ जाएगा, 5 के साथ करो तो आ जाएगा पाँच सौ पंचानवे, एक सौ पाँच आएगा, 105 को तुम 1050 कह सकते हो, और इसको करोगे अगर तो आठ बार में करोगे तो तुम्हारा हो जाएगा 5.8 के करीब में तुम्हारा कटेगा ये। और 5.8 जो है तुम नियरेस्ट अगर बात करोगे तो ऑप्शन नंबर बी टिक कर सकते हो आप यहाँ पे। 6 परसेंट जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। समझ रहे हैं? क्योंकि आपका एग्जामिनर मेंस में ऐसा डेटा देता है जो कटता नहीं है। देखो, सवाल वो टफ क्या बनाएगा? जब मैं इतने आसान आसान सॉल्यूशन आपको दे रहा हूँ तो वो बेचारा कितना भी टफ बना ले, उसको क्या फ़र्क पड़ना है? आपको कोई फ़र्क पड़ना है जाके परीक्षा में? वो कितना भी टफ पेपर आपके लिए सेट कर दे, जब हम अप्रोच ही आसान रखेंगे और इतने आसानी तरीके से इतने बड़े बड़े सवालों को बना लेंगे तो हमारे लिए तो कोई फ़र्क ही नहीं है कि सवाल टफ है कि आसान है। लेकिन एक चीज़ वो कर सकता है, उसके हाथ में है, वो है कैलकुलेशन। एक ऐसी संख्या दे सकता है जो कटेगा ही नहीं, जैसे 19 हो गया 21 हो गया 23 हो गया, प्राइम संख्याएँ हो गई, जो कटता ही नहीं है। 20 परसेंट आसानी से कट जाता है, लेकिन 19 या 21 परसेंट नहीं कटता। तो इसीलिए उन्होंने उन्नीस दिया तो 119 कर दिया, 100 से 112 कर दिया, सात की कमी 900 के ऊपर, पाँच दशमलव आठ आंसर कितना आया, तो हमारा यहाँ पर छः आ गया। ठीक है, चलो अगला सवाल देखो। सेम तरीके से। अब ये सवाल की आत्मा इतनी भटकी है, मेंस में तो आया ही आया है, प्री में भी आया है। मुझे लगता है कि फिर भी जो है आप लोग सवाल को बना पाएँगे। सवाल में बोला गया है कि प्राइस को आपने बढ़ाया है 18 परसेंट से, एक व्यक्ति सिर्फ अपने खर्चे को 12 परसेंट से बढ़ाना चाहता है, तो बताओ उसे अपनी खपत में कितने की कमी करनी होगी। एकदम बउआ सवाल है, फिर से बोल दोगे, जल्दी जल्दी लिखोगे, सर सौ था, सौ से अठारह हो गया यानी एक सौ अठारह हो गया, और खपत में कमी बारह की हुई है। ठीक है, अपने खर्चे को बारह बढ़ाना चाहता है यानी एक सौ बारह, कमी कितने की है, तो कमी छः की है, कितने के ऊपर, एक सौ अठारह के ऊपर, तो छः बटे एक सौ अठारह इंटू क्या करेंगे, सौ करेंगे, दस सेकंड के अंदर हमारा आंसर हमारे कदमों में होगा। बिल्कुल ठीक है, हमारा आंसर हमारे कदमों में होगा। अगर आप देखेंगे तो 600 बटे एक सौ अट्ठारह, एक सौ अट्ठारह का पाँच गुना होता है 500, कितना 90, यानी 5.1 परसेंट जो होगा वो क्या होगा, इसका आंसर होगा 5.1 परसेंट मेरे भाई। ठीक है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, 5.1 नहीं होगा, आप अगर करेक्ट करेंगे तो ये आपका 600 बटे कितना है, तो 600 बटे 118 है। आप जैसे इसको पाँच बार में काटेंगे तो 590, फिर वहां पर 10 आएगा, दशमलव लगाएंगे, ठीक है, 118 का पाँच गुना कितना होगा तो 590 हो जाएगा, यहाँ से आएगा 10, दशमलव लगाने पे हो जाएगा 0, ठीक है, और जीरो हो जाएगा, फिर यहाँ पर बिल्कुल 5.1 परसेंट ही आएगा मुझे जहाँ तक लग रहा है, 5.1 परसेंट, बिल्कुल 5.1 परसेंट जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, 5.1 परसेंट। चलो अगला सवाल देखो, सेम तरीके से सीजीएल में पूछा गया है, प्राइस को 17 परसेंट बढ़ा दिया, खर्चे को 5 परसेंट जो है कर दिया। तो ये सवाल मैं आपके लिए लेकर आया हूं, आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है और ये आपके लिए पीजीडब्ल्यू है। पीजीडब्ल्यू का मतलब आपको घर से करना है और इसका आंसर आपको कहाँ देना है, तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप मेरे इस बताए गए कंसेप्ट को सीख पाए हैं तो इसका आंसर आप कहाँ देंगे, कमेंट बॉक्स में।
अब देखिए ये सारे सवाल तो हो गए हमारे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सेम तरीके से जैसे मान लो यहाँ पर फिर से मेंस का क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ तेरह सितंबर का। अब ये सवाल देखिए तो है तो कंसेप्ट सेम ही यहाँ पर, लेकिन कंसेप्ट सेम होने के साथ साथ थोड़े से भाषा में बदलाव की गई है, ठीक है। हाँ, शेरशाह बैच और कॉम्बो बैच में दोनों में मैथ सेम है, दोनों में मैथ स्पेशल मैं ही पढ़ा रहा हूँ। कॉम्बो अगर कोई स्टूडेंट लेता है तो उसको फ़ायदा बस इतना होता है कि उसको फीस कम हो जाती है। कॉम्बिनेशन, कॉम्बो का मतलब होता है कॉम्बिनेशन, बाकी ऐसा नहीं है कॉम्बो में अलग पढ़ाया जाएगा और वहाँ पर अलग। अब देखो यहाँ पर बासिर है, बासिर के कार्य के दैनिक घंटे पंद्रह परसेंट बढ़ा दिए जाते हैं और मजदूरी में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है। सवाल देख रहे हो, पैटर्न जो है वो सेम है, कंसेप्ट जो है वो सेम है। पूछा कहाँ पर गया है, मेंस में, जैसा कि मैंने आपको बोला था जब मैंने वो सवाल करवाया था तो। और इसको भी आप सेकंडों में कर सकते हो। मतलब आपको यहाँ ये बोला गया है प्रति घंटे की कीमत पंद्रह परसेंट बढ़ा दी और टोटल इनकम कितना कर दिया तो बीस परसेंट से। तो आप बोलेंगे सर सौ मानते हैं, और यहाँ पर प्राइस में कितने की बढ़त है, तो प्राइस में पंद्रह की बढ़त है, यानी सौ से कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह। फिर उसके बाद जो है wage per hour and is wages per hour, working hour को पंद्रह परसेंट कर दिया और वेज को जो है आपने बीस परसेंट कम कर दिया। तो यहाँ पर अर्निंग पूछा गया है, माफ करिएगा डेली अर्निंग पूछा गया है। तो डेली अर्निंग आप बता सकते हैं कि नहीं बता सकते हैं, आप बताइए। डेली अर्निंग के लिए हमने आपको कंसेप्ट क्या बताया था कि कीमत की बात करो तो कीमत में कितने की बढ़त है, तो कीमत में आपको पंद्रह परसेंट की बढ़त है, यानी पंद्रह परसेंट का जो बट्टा होता है जनाब तीन बटे बीस होता है। तो इसका प्राइस जो है वो बीस से कितना हो गया है, बीस से हमारा तेईस हो चुका है। फिर इसके बात करते हैं यहाँ पर प्रति घंटे यानी क्वांटिटी कितना वो घंटा काम करता है, कितना घंटा वो बंदा काम करता है, तो उसमें वेजेस पर आवर में देखो वर्किंग आवर को बढ़ा दिया गया है पंद्रह परसेंट। तो वर्किंग आवर को यहाँ पर क्या लिखेंगे, वर्किंग आवर को हम बीस से कितना लिखेंगे, तेईस लिखेंगे। वर्किंग आवर को हम क्वांटिटी की तरह काउंट करते हैं। फिर उसके बाद हमसे बोला गया है यहाँ पर प्रति घंटे पर आवर को आपने बीस परसेंट क्या किया है, बढ़ा दिया है। बीस परसेंट का बट्टा एक बटे पाँच होता है, यानी पहले उसको एक घंटे के पाँच रुपये मिलते थे तो अब एक घंटे को उसको छः रुपये मिलेंगे। ये उसका पर आवर का सैलरी है और यहाँ पर वो कितने घंटे काम कर रहा है, तो जब उसका इनकम बनेगा यानी जब उसका पैसा आएगा तो एक घंटे के पाँच रुपए और काम किया बीस घंटे तो पैसा कमाया कितना, तो सौ रुपए। एक घंटे के छः रुपए और काम किया तेईस घंटा तो हुआ कितना, एक सौ अट्ठारह रुपए। ठीक है, तो यहाँ पर खुद देखो कितना परसेंट का इंक्रीज है, सौ से एक सौ अट्ठारह हो गया। तो आप बोलेंगे यहाँ पर working hour per day was increase by इतना and wages per hour was increase by इतना, how much percent his daily earning increase.
डेलिंग अर्नी क्षेत्र के अट्ठारह, छः दूनी बारह और एक तेरह, एक मिनट एक मिनट, एक सौ अड़तीस है यहाँ पे, ठीक है, गुना में थोड़ी सी गलती है, एक सौ अड़तीस हो जाएगा तो एक सौ अड़तीस हो जाएगा तो कितने की इंक्रीज है, सौ पर अड़तीस का इंक्रीज, तो हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है Baahubali is the correct answer होगा, ठीक है, हाँ बिल्कुल बाहुबली जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक। चलिए तो अब हम देखते हैं कुछ नए प्रश्न जो हमारे हैं क्वांटिटी पर आधारित। क्वांटिटी पर आधारित कैसे प्रश्न होते हैं वो भी समझिए। अब जैसे मान लो आपने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन देखे होंगे जहां पर आपको ये मिला होगा कि अगर हम पैसे को थोड़ा सा कम कर दें तो कोई व्यक्ति दो किलो ज़्यादा सामान खरीद के लेके आ जाता है, या अगर हम पैसे को थोड़ा सा बढ़ा दें तो कोई व्यक्ति दो किलो कम सामान खरीद के लेके आता है। तो बताओ वो पहले कितना सामान खरीद के लेके आता था और वो अब कितना सामान खरीद के लेके आ रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है, बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट टाइप, इस बात को ध्यान दो। अभी जो है इस टाइप के बारे में पढ़ेंगे। जैसे आपने देखा नहीं था कि महंगाई बढ़ गई, और महंगाई बढ़ गई तो क्या हुआ, कोई व्यक्ति दो किलो अब कम चीनी खरीद के लेके आ रहा है, कितने रुपए में, तो साठ रुपए में। तो बताओ पहले वो कितना खरीदता था, अब वो कितना खरीदता है। इस तरीके के जितने भी सवाल आपने देखे होंगे ना, एक से एक गजब गजब के सवाल होंगे, उनको करेंगे। जैसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, और इस तरीके से आपके एग्जाम में चाहे रेलवे का हो चाहे एनटीपीसी कोई भी एग्जाम हो, उसमें सवाल जो है वो आपका बनता है ऐसा। तो उस केस में सवाल आपका कैसे बनेगा, देखो सवाल में आपको ऐसा दिया जाएगा, ठीक है, कि प्राइस जो है वो 20% को आपने बढ़ा दिया। एक व्यक्ति पहले 60 किलो पल्स खरीदता था, अब वह how much KG pulse he purchase now in the same amount, अब वह कितना खरीदेगा। इस तरीके के सवाल दिख रहे हैं आपको। फिर आपको <clears throat> यहाँ पर देखिए, तो जैसे यहाँ पर आपने क्वेश्चन में देखा है यहाँ पर कि प्राइस को आपने बढ़ा दिया है 20% से, और एक व्यक्ति पहले 60 किलो दाना या अनाज खरीदता था, अब वो जो है कितना किलो पल्स खरीदेगा उतने ही पैसे में, उतने ही पैसे में वो कितना खरीदने वाला है। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, यहाँ पर एक का क्वांटिटी दिया जाएगा दूसरे का निकाला जा सकता है। हम आज जो कंसेप्ट पढ़ रहे हैं वो क्या पढ़ रहे हैं, हम जो आज कंसेप्ट पढ़ रहे हैं वो ये पढ़ रहे हैं कि प्राइस को कंजप्शन के साथ गुना करने पर एक्सपेंडिचर आता है। जी हाँ मेरे दोस्तों, प्राइस को कंजप्शन के साथ गुना करने में एक्सपेंडिचर आता है। तो हम यहाँ पर प्राइस लिखेंगे, यहाँ कंजप्शन लिखेंगे और यहाँ पर एक्सपेंडिचर लिखेंगे। प्राइस की बात करिए तो प्राइस को आपने 20% बढ़ा दिया, 20% का मतलब आपने उसको कितना कर दिया है, तो प्राइस को आपने 5 से 6 कर दिया है। उसके बाद सवाल में बोला है कि पहले कोई व्यक्ति 60 किलो दाना खरीदता था, आज वह कितना खरीदेगा उतने ही पैसे में। ये वर्ड आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इन द सेम अमाउंट, आपका अमाउंट सेम होना चाहिए। और जब आपको पता है कि ये आपका एक्सपेंडिचर सेम होता है तो प्राइस का उल्टा क्या हो जाता है, कंजप्शन। प्राइस का उल्टा जनाब क्या हो जाता है, कंजप्शन। यानी पाँच अनुपात छः है तो ये हो जाएगा छः अनुपात पाँच।
सवाल में बोला है कि पहले वो कितना खरीदता था, 60 किलो, यानी ये हमारा ओरिजिनल वैल्यू होता है और ये हमारा नया वैल्यू होता है। यानी ये 6 यूनिट का मान सवाल में कितना दिया गया है, तो 6 यूनिट का मान सवाल में 60 किलो। अगर 6 का मान 60 किलो है तो एक का मान 10, तो 5 का मान अब कितना खरीदेगा, तो अब 50 किलो खरीदेगा। आंसर कितना होगा, 50 किलो करेक्ट आंसर। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहें, ठीक है। और रोज शाम सात बजे क्लास चलती है, संडे को छोड़कर, तो रोज शाम सात बजे जो है आप लोग लाइव रहा करें। पैसा बढ़ा तो क्वांटिटी इसका उल्टा हो गया, छः का मान दिया था साठ, पाँच का मान पचास। कल के दिन ऐसा भी हो सकता था सवाल में आपको ये बोलता कि वो व्यक्ति 10 किलो कम खरीद रहा है, यानी 6 और 5 का अंतर आपको दिया जाता एक यूनिट, और एक यूनिट का मान आपको 10 किलो दिया जाता, और बोलता कि अगर वह अब 10 किलो कम खरीद रहा है तो पहले कितना खरीदता था ये बताओ, और अब कितना खरीदता है ये बताओ। तो पहले बोलते 60 किलो और अब बोलते 50 किलो। क्लियर है मेरे भाई? फिर से समझ लीजिए कि पैसा अगर 5 से 6 हो गया तो क्वांटिटी 6 से 5, पैसा अगर 5 से 6 तो क्वांटिटी 6 से 5, 6 का मान 60 है तो 5 का मान 50 हो जाएगा, बात खत्म। चलिए अगला सवाल देखिए, सेम तरीके से उसी पैटर्न पर है। पैसे को आपने बढ़ा कम कर दिया है, कितना परसेंट, 20 परसेंट। पहले कोई व्यक्ति 160 किलो खरीद खरीदता था, अब उसी पैसे में वो कितना खरीदेगा? मुझे लगता है आप सभी का आंसर आ गया होगा, वर्षा पांडे आपका भी आंसर आ गया होगा, ठीक है। तो सवाल को देखो, प्राइस में आपने कमी की है मेरे भाई, प्राइस में कितने की कमी की है, 20 परसेंट। बीस परसेंट का मतलब कितना हो गया, प्राइस को आपने 5 से 4 कर दिया है, प्राइस को आपने 5 से 4 कर दिया है। और अगर हम यहाँ पर बात करें क्वांटिटी की, तो मुझे बताओ यहाँ पर जब कोई व्यक्ति खर्चा समान रखता है तो प्राइस का उल्टा क्या हो जाता है, प्राइस का उल्टा हमारा एक्सपेंडिचर हो जाता है। यानी प्राइस अगर पाँच अनुपात चार है तो खर्चा हमारा चार अनुपात पाँच हो जाएगा, ठीक है। क्वांटिटी हमारी कितनी हो जाएगी, चार से पाँच हो जाएगी। सवाल में बोला है कि पहले वो कितना खरीदता था, 160, तो आप बोलेंगे जी सर पहले वो कितना खरीद रहा था, यानी यही चार का मान सवाल में कितना है, 160। अगर चार का मान 160 है, यानी आप कह सकते हो ये जो 160 है ये कितने का मान है, चार का। और हमें कितना निकालना है, हमें अब का निकालना है, यानी पाँच का मान निकालना है। चार से काटोगे तो 40 बार में 40 इंटू पाँच कितना आ जाएगा, 200 आ जाएगा, ठीक है। ये जो 160 है ये कितने का मान है, चार का, और कितने का निकालना है, पाँच का, तो हम उत्तर देंगे 200। अब थोड़े से इसी तरीके में हाई लेवल क्वेश्चन भी हम चलते हैं और यहाँ पर हाई लेवल क्वेश्चन भी हम देखते हैं, ठीक है। बिल्कुल जैसे इस तरह के भी क्वेश्चन आपके आ सकते हैं आपके पेपर में, जहां पर आपको रेट भी पूछा जा सकता है। देखो टोटल चार तरह के प्रश्न बनते हैं आपको, है ना, इतना कैटेगरी वाइज मैं बता दे रहा हूं चीजों को लेकर कि आपके लिए हर कुछ आसान हो जाने वाला है। इतनी कैटेगरी इतने प्यार तरीके से मैं आपको बता रहा हूं कि आपको मतलब पैटर्न वाइज चीजें इतनी आसान से समझ में आनी शुरू हो जाएंगी ना कि आप बस बोलोगे मजा आ गया सर।
जैसे आपको क्या होता है कि आपको दे दिया जाएगा कि पैसे में 10 परसेंट की कमी हो गई, यानी 10 से 9 हो गया, और खर्चा समान रहेगा तो आप बोलोगे क्वांटिटी कितनी हो जाएगी? 9 से 10। अब आपका एग्जामिनर यहाँ पे है ना टोटल चार तरह के प्रश्न पूछता है। पहला प्रश्न आपको ये पूछता है ओरिजिनल क्वांटिटी कितनी थी, ओरिजिनल क्वांटिटी यानी पहले आप कितना खरीद रहे थे वो बताओ। दूसरा प्रश्न आपसे ये पूछ सकता है कि नया क्वांटिटी जो है वो कितना खरीद रहे हो वो बताओ। तीसरा प्रश्न my dear आपसे ये पूछेगा, ओरिजिनल रेट पूछ देगा आपसे, ओरिजिनल रेट पूछ देगा कि पहले जो रेट था खरीदने का वो क्या था, और अब आपसे पूछ देगा कि नया रेट क्या है खरीदने का। ठीक है, ये चार तरह के सवाल होते हैं। जैसे आप ये दिए गए सवाल में देखिए, यहाँ पर आपसे क्या-क्या पूछ सकता है। इस सवाल में देखो, खर्चे में कितने की, प्राइस में 10 परसेंट की कमी हो गई, प्राइस में 10 परसेंट की कमी हो गई तो एक व्यक्ति अब एक किलो ज़्यादा चीनी खरीदता है, कितने रुपए में? दो सौ सत्तर रुपए में। तो अब यहाँ पर आपसे ये नहीं पूछा गया है पहले कितना किलो खरीदता था, ये भी नहीं पूछा गया अब कितना किलो खरीदता है। अब आपसे ये पूछा गया है कि शुगर का जो, शुगर का जो दाम है, ओरिजिनल प्राइस पर केजी क्या है, यानी मैंने आपसे जो बोला था ओरिजिनल रेट पूछा गया है कि ओरिजिनल रेट क्या था, और फिर उसके बाद तब आपसे पूछेगा कि नया रेट क्या है। इस तरीके से आपके सवाल पूछे जा सकते हैं पेपर में, तो आपको पैनिक नहीं होना है। आपको कैसे बनाना है वो देखिए। आप बोलेंगे सर ये मेरा प्राइस है, प्राइस में क्या रहा है रेशियो, तो 10 परसेंट से मैंने कम कर दिया है, यानी प्राइस को मैंने 10 से कितना कर दिया, 9। अगर मैंने प्राइस को 10 से 9 कर दिया और मुझे जो है खर्चा समान रखना है तो मेरा क्वांटिटी क्या हो जाएगा, 10 से 9 का उल्टा 9 से 10 का हो जाएगा। यानी पहले 9 यूनिट में खर्च करता था, अब मैं 10 यूनिट खर्च करता हूं। सवाल में मुझसे क्या बोला गया है कि एक किलो ज़्यादा चीनी अब हम खरीद रहे हैं, यानी यहाँ पर आप एक यूनिट खर्चा कर रहे हैं। आप यूनिट की बात करें तो एक यूनिट है, और यही एक यूनिट सवाल में कितने के बराबर है, एक किलो के बराबर है। यही एक यूनिट सवाल में my dear कितने के बराबर है, तो आप बोलेंगे सर यही एक यूनिट एक किलो के बराबर है। यानी पहले आप कितना खरीद रहे थे, तो पहले जो आप खरीद रहे थे एक यूनिट का मान एक किलो, पहले नौ यूनिट खरीद रहे थे यानी पहले नौ किलो खरीद रहे थे। अब कितना खरीद रहे हैं, तो अब आप बोलेंगे सर अब दस किलो खरीद रहे हैं। क्लियर हुआ। अब बात करते हैं आपसे ओरिजिनल रेट की। तो आप मुझे बताओ अगर आपको ओरिजिनल रेट निकालना ही है तो आप रेट कैसे निकालते हो। जैसे मान लो मैं पाँच सौ रुपये में पाँच किलो चीनी लेके आया, तो मैं रेट कैसे निकालता हूँ, पाँच सौ बटे पाँच करके, कि भैया पाँच सौ जो दाम है वो पाँच किलो का है तो एक किलो का कितना होगा। उसी तरीके से इस व्यक्ति के पास कुल खर्च करने के लिए दो सौ सत्तर रुपये हैं, तो ये दो सौ सत्तर रुपये में पहले कितना लेकर आता था, तो दो सौ सत्तर रुपये में पहले नौ किलो लेकर आता था, तो रेट क्या था, तीस रुपये। अब यही दो सौ सत्तर में वो कितना किलो लेकर आता है, यही दो सौ सत्तर रुपये में वो दस किलो लेकर आता है, यानी अब रेट कितना है, नौ रुपये, तो ये हमारा रेट हो गया। तो ये चार प्रश्न हमसे पूछे जा सकते हैं और चारों के चारों आपके बोर्ड पर हैं। क्या क्या पूछा जा सकता है आपके पेपर में? आपसे पुराना वाला पूछा जा सकता है क्वांटिटी कितना था, फिर आपसे ये पूछेगा नया क्वांटिटी कितना था, फिर पूछेगा पुराना रेट और फिर पूछेगा नया रेट। तो कैसे करना है वो देखो, प्राइस का दस से नौ, उल्टा कर दो क्वांटिटी, यही एक यूनिट का गैप एग्जामिनर हमेशा देगा, या तो इसका दे सकता है नहीं तो इसका दे सकता है किसी का। एक का मान एक किलो तो नौ का मान नौ किलो, दस का मान दस किलो। क्वांटिटी निकाल दिए कि पहले कितना था अब कितना है। अब क्वांटिटी से मेरे भाई क्या निकालना है, तो क्वांटिटी से अब हमें निकालना है कि रेट कितना है। तो रेट बराबर जितना पैसा खर्चा किया और जितना क्वांटिटी लिया ये रेट आ गया। नया रेट बराबर जितना पैसा खर्चा किया जितना किलो लिया सत्ताईस। मुझे लगता है अगला सवाल आप लोग एकदम मज़े से बना दोगे, ठीक है। और मेरे कंसेप्ट अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और थोड़ा सा शेयर हो पाए तो ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि आप जैसे बहुत ऐसे बच्चे हैं जो ऐसा कंसेप्ट सीखना तो चाहते हैं, लेकिन चूंकि ये बहुत बड़ी बड़ी अकेडमी की तरह बड़ा नाम तो है नहीं, जो यहाँ इसका नाम सुनते भागे चले आएंगे, ठीक है। एक छोटा सा शुरुआत है, एक छोटे से कमरे के साथ शुरुआत है, एक बस जुनून है आपको जो है इंस्पेक्टर बनाने का, तो उस जुनून के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। इस कार्य में हमारा सपोर्ट करें, वीडियो को शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं, बताएं कि रोज़ शाम सात बजे जो है यहाँ पर क्लास चलती है, वो भी ज्वाइन करें, वो भी पढ़ाई करें। कोई भी स्टूडेंट है कहीं पर भी पढ़ रहा है, कोई पैसे तो नहीं लग रहे हैं ना भाई, फ्री का सेशन है ना, एंजॉय कर रहे हो ना, सही चीज़ें पढ़ रहे हो ना, तो बस और क्या चाहिए। सवाल में देखो, प्राइस में आपने कमी की है कितने परसेंट की, तो बोलेंगे सर बीस परसेंट की। तो प्राइस में हमने कमी कर दी बीस परसेंट की, यानी प्राइस को हमने कर दिया पाँच से चार। प्राइस को हमने कर दिया कितना, पाँच से चार। अब क्वांटिटी की बात करें, भैया खर्चा समान रखना है तो क्वांटिटी इसका उल्टा हो जाएगा, मतलब चार से पाँच हो जाएगा। सवाल में हमसे बोला गया है कि अब एक व्यक्ति दो किलो ज़्यादा चीनी खरीदता है, कितना ज़्यादा खरीदता है, बोलो दो किलो ज़्यादा खरीदता है, तो क्या बोलोगे यहाँ पर, यही एक यूनिट का मान सवाल में दो किलो है, यही एक यूनिट का मान सवाल में दो किलो है। तो पहले कितना यूनिट खरीदता था, चार, यानी पहले वो आठ किलो खरीदता था, और अब कितना खरीद रहा है, पांच यूनिट, यानी अब खरीद रहा है वो दस किलो, ठीक है। पहले पता लगते ही गैप से हमने ओरिजिनल क्वांटिटी निकाल दी, नई क्वांटिटी निकाल दी। अब हमसे पूछा है ओरिजिनल प्राइस और प्रेजेंट प्राइस, यानी ओरिजिनल रेट क्या होगा। तो खुद बताओ कितना पैसा है आपके पास खर्चा करने के लिए, तो बोलोगे सर तीन सौ साठ है, और तीन सौ साठ में हम कितना लेकर आते हैं, आठ किलो। तो यहाँ पर रेट जो हो जाएगा वो भाग करोगे तो पैंतालीस आएगा, आठ चौके बत्तीस, आठ पच्चीस चालीस। और नया रेट की बात करें तो फिर पैसा कितना है तीन सौ साठ, और हम कितना किलो लेकर आ रहे हैं दस किलो, तो नया रेट हमारा हो जाएगा छत्तीस, तो पैंतालीस छत्तीस जो होगा ऑप्शन नंबर ए, आओ कभी हवेली पे, हमारा करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल सभी के सही आंसर आ रहे हैं। नयन मानी, वर्षा पांडे, क्या बात है वर्षा जी।
ठीक, ऐसे ही सही उत्तर आप लोग देते रहें, दिल गदगद हमारा खुश होते रहेगा। इसी तरीके से आप लोग के एक और सवाल, वेट की कीमत को, गेहूं की कीमत को 30% बढ़ा दिया गया है, एक व्यक्ति अब 6 किलो कम खरीद पाता है छब्बीस सौ रुपये में, तो बताओ ओरिजिनल प्राइस और वेट का प्राइस कितना होगा। एकदम सेलेक्टेड क्वेश्चन है और एकदम सेकंडों में आप बना सकते हो। बोलोगे सर 30% बढ़ा दिया, एकदम लिखो 10 से कितना 13, 10 से कितना 13, क्वांटिटी को उल्टा कर दो यानी क्वांटिटी को कर दो 13 से 10, कितना यूनिट हो गया 3 यूनिट। यही 3 यूनिट का मान सवाल में 6 किलो है, एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा 2 किलो, तो बोलोगे 13 यूनिट का मान हो जाएगा हमारा 26 किलो और 10 यूनिट का मान हो जाएगा हमारा 20 किलो। कोई दिक्कत की बात, हमसे ओरिजिनल रेट बोला गया है, कितना पैसा है तो छब्बीस सौ रुपये है, और 2600 में पहले कितना लेकर आते थे 26 किलो लेकर आते थे, यानी हर किसी का रेट कितना है 100, और हमसे बोलेगा नया रेट तो कितना छब्बीस सौ रुपये में, अब कितना लेकर आते हैं 20 किलो, तो यानी नया रेट कितना हो गया 130, तो 100 और 130 क्या होगा हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। समझ में आया मेरे भाई? बहुत शानदार, क्या बात है। ये होता है जीरो से हीरो बनाना एकदम, कि हमारे बच्चे भी जो हैं वो भी आंसर कर पाएँ। ठीक है, तो सेम तरीके से एक और क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको जो है कमेंट बॉक्स में करना है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस सवाल का और इस सवाल का आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए बिल्कुल, ताकि इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे पाएँ। ठीक है, सेम कंसेप्ट पर है। चलिए अब आप देखिए प्रीवियस ईयर का सेम क्वेश्चन हो गया, सीएचएसएल को आपको पूछा गया है 2020 में। हमने सोचा कि जैसे मान लीजिए कंसेप्ट तो हमने करा दिया, सवाल करा दिए, लेकिन अगर इसके ऊपर दो तीन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हो जाए ना तो सोने पे सुहागा हो जाएगा, आपका कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पे पहुंच जाएगा कि भैया देखो प्रीवियस ईयर का सवाल था, पहले क्लास में सीखे और पहले क्लास में बना दिए। तो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, बोला गया बीस परसेंट की कमी की गई है जिसके चलते एक व्यक्ति चार किलो ज़्यादा चीनी खरीद पा रहा है एक सौ साठ रुपये में, तो बताओ ओरिजिनल प्राइस क्या होगा। तो एकदम सेम तरीके से कहानी करोगे यहाँ पे, कितना परसेंट का कमी हुआ है बीस परसेंट, बीस परसेंट का मतलब बोलोगे सर पाँच से कितना हो गया चार हो गया। ये पैसे का कहानी है, क्वांटिटी क्या होगा तो क्वांटिटी इसका उल्टा हो जाएगा, चार से पाँच हो जाएगा। अब यहाँ पर कितना यूनिट ज़्यादा है एक यूनिट, और यही एक यूनिट का my dear मान कितना है चार किलो। तो अगर हम यही एक यूनिट का मान बात करें यहाँ पर, तो इस एक यूनिट का मान हमारा है चार किलो। तो खुद सोचो ये चार यूनिट का मान कितना होगा, तो एक का मान अगर चार किलो है तो चार का मान हमारा सोलह किलो हो जाएगा और पाँच का मान यहाँ पे पाँच इंटू चार बीस किलो हो जाएगा। सवाल में हमसे क्या पूछा है तो ओरिजिनल प्राइस पूछा है, यानी ओरिजिनल प्राइस बताने के लिए क्या होगा, कितने पैसे जेब में है तो एक सौ साठ रुपये, और कितना किलो खरीदना था सोलह, यानी पहले जो रेट था वो कितना था दस रुपये प्रति kilo. Option number B is the correct answer.
बिल्कुल, option number B is the correct answer, ठीक है। तो इस तरीके से आज के सारे के सारे प्रश्न होते हैं खत्म। मुझे लगता है कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, कंसेप्ट समझ में आए होंगे। ज़रूर वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताएँ कि वीडियो जो है आपको अगर कैसा लगा, ठीक है। और साथ में आप ये भी कमेंट में बताओ कि कुछ और आपका प्यारा सजेशन है, कुछ आप मुझे संदेश देना चाहते हो, कुछ भी बात है तो, ठीक है, ताकि एक हार्ट टू हार्ट कनेक्शन बना रहे अपना। और रोज़ शाम सात बजे ऐसे ही गणित में मंथन करते रहें और अपने लेवल को धीरे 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 जो है वो बढ़ाते रहें, ठीक है। बाकी जिन्हें जो है मैथ स्पेशल बैच लेना है तो वो ले सकते हैं, स्पेशल टाइम ऑफर है, आपको चार सौ निन्यानवे रुपये में आज आज के लिए मिल रहा है, आज और कल के लिए जो है ये ऑफर है, ठीक है, दिवाली ऑफर है बिल्कुल। तो फीस इसकी दो सौ रुपये और कम कर दी गई है। आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और कंप्लीट मैथ स्पेशल बैच ले सकते हैं जो लेना चाहते हैं, ठीक है। बाकी जिन्हें टेलीग्राम जो है आप ज़रूर ज्वाइन कर लो। देखो आप लोग स्टूडेंट हो, बहुत ऐसी किताबें हैं जो आपके पास नहीं है, चाहे वो मैथ की हो गई, जीके की हो गई, रीजनिंग की हो गई। तो अब जब ये किताबें नहीं है तो क्या करेंगे, पढ़ाई तो नहीं ना छोड़ेंगे, बिल्कुल पढ़ाई नहीं छोड़ना है। इन किताबों के लिए मुफ्त PDF जो है हमने अपने टेलीग्राम पर डाल दिया है, ठीक है। आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे तो आपको जो है यहाँ से उन BOOKS की PDF मिल जाएगी और साथ में जो हम डेली पढ़ाते हैं उसकी भी PDF आपको मिलेगी। तो हमारे दो टेलीग्राम हैं, maths by aditya ranjan और RANKERS GURUKUL. हमें जो है दोनों टेलीग्राम पर PDF डाल रखा है, आप ज्वाइन करेंगे आपको बेनिफिट होगा, ठीक है। साथ में इस सेशन का भी PDF पूरा जो ये फाउंडेशन बैच चल रहा है, इस पूरे सीरीज़ की PDF जो है वो आपको इसमें जा रही है, तो आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर अच्छा लग रहा है हमारा चैनल, अच्छे लग रहे हैं हमारे कंसेप्ट, तो प्यारी सी मुस्कान के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में। मंडे को अगला सेशन होगा, कल ऑफ रहेगा, ठीक है। संडे को ऑफ होता है तो संडे को ऑफ रहेगा, मंडे को पढ़ते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।